हेलो एवरीवन, आज हम लोग Modern Physics के JEE Mains से रिलेटेड हम लोग कुछ क्वेश्चंस करेंगे। I hope तुम लोगों ने Modern Physics का जो हम लोगों ने बोर्ड के लिए वीडियो बनाया था One Shot, उसको तुम लोगों ने रिवाइज कर लिया होगा, और अगर अभी नहीं देखा है तो उसको उस वीडियो को एक बार पहले देख लो, उसके बाद फिर तुम इस वीडियो पे आओगे तो तुम लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प होगा। मतलब कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो हमारे JEE Main में आ सकते हैं उसी से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस करेंगे, जिससे क्या होगा कि हम लोग लगभग लगभग पूरा टॉपिक कवर कर लेंगे, है ना। और उन्हीं से रिलेटेड अपने को पता होना चाहिए कि उन्हीं से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे वो हम लोग वहाँ पे सॉल्व कर रहे होंगे, और ऐसे क्वेश्चंस हमारे JEE Mains में आ सकते हैं, मतलब रिलेटेड क्वेश्चंस ही होंगे सारे जो हमारे JEE Mains के सिलेबस में है। ठीक है, तो चालू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जो बात करेंगे Modern Physics में वो होगा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में हम लोग यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो है कि एक कोई मटेरियल है, मटेरियल है जिसका हमारे पास वर्क फंक्शन दिया हुआ है थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और हमने तीन वेवलेंथ ली है, तीन लाइट ली है या फिर तीन वेवलेंथ ली है, एक मतलब लाइट है कोई जिसमें तीन वेवलेंथ है, और वो वेवलेंथ कौन कौन सी है, थ्री थाउजेंड एंगस्ट्रॉम, फोर थाउजेंड एंगस्ट्रॉम और फाइव थाउजेंड एंगस्ट्रॉम, है ना। और इंटेंसिटी जो है वो हमको दिया हुआ है three point six into ten to the power minus three watt per metre square, है ना, which is equally distributed for all the three wavelength. मतलब ये तीनों वेवलेंथ में इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो 3.6 को तीन से डिवाइड कर देंगे तो 1.2 into ten to the power three watt per metre square तीनों में डिस्ट्रीब्यूटेड है। एरिया ऑफ प्लेट जिसके ऊपर हम लोग ये लाइट को इंसिडेंट कर रहे हैं, उस एरिया ऑफ प्लेट जो है वो हमको दिया हुआ है 0.2 मीटर स्क्वायर। यहाँ पे हम लोग को ये भी बताया हुआ है कि फोटो इलेक्ट्रिक मतलब फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन एफिशिएंसी जो है वो वन परसेंट है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारे नंबर ऑफ फोटॉन्स गिर रहे हैं, मान लो कि कुछ हंड्रेड फोटॉन्स अगर गिर रहे हैं उस मेटल के ऊपर, तो एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा होगा। क्यों? क्योंकि हमारी जो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन एफिशिएंसी है वो वन परसेंट है। सारे के सारे फोटो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो कभी भी इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं करते, सारे के सारे फोटॉन जो होते हैं वो कभी भी इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं करते, वो कुछ परसेंटेज ही होता है, एफिशिएंसी के हिसाब से वो हमारे इलेक्ट्रॉन्स को इजेक्ट करते हैं। तो हमको यहाँ पे पहला पार्ट ये बताना है कि find the number of photo electrons ejected per second, है ना। तो हम लोग को इसी की बात करनी है कि number of photo electron ejected per second. तो अभी हम लोग ये देख सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे हमको वर्क फंक्शन दिया हुआ है, तो हम लोग ये निकाल लेते हैं कि थ्रेशोल्ड वेवलेंथ कितना है। अब क्या होता है, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ एक वो वेवलेंथ है जिससे ज्यादा अगर हम लोग वेवलेंथ लेंगे, है ना, तो उस वेवलेंथ से ज्यादा अगर वेवलेंथ ले लोगे तो उससे कभी भी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऑब्जर्व नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो फाई नॉट हमको दिया हुआ है, phi naught is equal to H C by lambda करते हैं, है ना। तो ये लैम्डा थ्रेशोल्ड आ जाएगा यहाँ से। तो अगर मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ तो lambda threshold will be equal to H C. H C को हम लोग क्या ले सकते हैं, ट्वेल्व थाउजेंड फोर हंड्रेड अपॉन एंगस्ट्रॉम में अगर हम लोग को निकालना होगा तो ये हमारे पास वेवलेंथ एंगस्ट्रॉम में आ जाएगी, बारह हजार चार सौ अपॉन थ्री। इलेक्ट्रॉन वोल्ट में जब तुम एनर्जी को लोगे तो वो ये आ जाएगा। और यहाँ से जब हम लोग देख रहे हैं तो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ आ जाएगा हमारे पास, जो कि है फोर वन डबल थ्री एंगस्ट्रॉम, है ना। तो ये है हमारी थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। अब ये थ्रेशोल्ड वेवलेंथ है, इसका मतलब क्या हुआ कि अगर तुम 4133 एंगस्ट्रॉम से ज्यादा वेवलेंथ लोगे तो यहाँ पे तुमको कुछ भी मतलब फोटॉन्स, मतलब ये फोटो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं होंगे इससे ज्यादा वाली वेवलेंथ पे, इससे कम वाली वेवलेंथ पे फोटो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो जाएंगे। तो अब क्या होता है कि यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो हमारे पास तीन वेवलेंथ है, जो कि एक वेवलेंथ है 5000 एंगस्ट्रॉम, तो इससे हमारे पास no photo no photo electron will eject, यहाँ से कोई भी फोटो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो वेवलेंथ है हमारी, है ना, वेवलेंथ जो है थ्रेशोल्ड वेवलेंथ वो है 4133 एंगस्ट्रॉम। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ वो वेवलेंथ होती है जिससे ज्यादा वेवलेंथ, जिससे ज्यादा, जिससे बड़ा वेवलेंथ अगर हम लोग ले लेंगे लाइट का, तो हमको कोई भी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऑब्जर्व नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम लोग को क्या क्या करना है कि हमको नहीं निकालना है number of photons photo electron ejected per second. तो सबसे पहले बात तो यहाँ पे सिर्फ दो ही वेवलेंथ होंगी, वो जो हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखा रही होगी वो होगी हमारी 3000 एंगस्ट्रॉम वाली और एक 4000 एंगस्ट्रॉम वाली, है ना। तो अब अगर मैं 3000 एंगस्ट्रॉम वाले का फोटॉन्स देखूं, नंबर ऑफ फोटॉन्स कौन सी वाली वेवलेंथ के लिए बात कर रहे हैं हम लोग, 3000 एंगस्ट्रॉम। तो 3000 एंगस्ट्रॉम के लिए अगर हम लोग देखेंगे तो हम लोग क्या कर सकते हैं, है ना। सबसे पहले तो हमारे पास जो इंटेंसिटी होती है, इंटेंसिटी क्या होता है, इंटेंसिटी होता है हमारा power per unit area. Intensity का मतलब ये होता है पावर पर यूनिट एरिया। तो इंटेंसिटी ये होता है पावर पर यूनिट एरिया। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, पावर जो होती है वो हमारी एनर्जी पर यूनिट टाइम होता है, energy per unit time into area, है ना। अब ये एनर्जी पर यूनिट टाइम है, तो अगर मैं इसको एनर्जी से डिवाइड कर दूं, एक फोटोन की, एक फोटोन की एनर्जी से डिवाइड कर दूं, तो मुझे ये मिल जाएंगे कि पर यूनिट एरिया कितने फोटोन इंसिडेंट हो रहे होंगे पर सेकंड, है ना। तो एक फोटोन की एनर्जी से मैं डिवाइड कर देता हूं इसको, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, अगर मैं एक फोटोन की एनर्जी जो कि एच सी बाई लैम्डा होती है उससे डिवाइड कर दिया, तो हम लोगों को क्या मिल गया, हम लोगों को ये मिल गया कि ये number of photons incident per second per unit area, ठीक है। तो यहाँ से अब हम लोग को अगर number of photons incident per second निकालना है, या फिर नंबर ऑफ, हाँ, number of photons incident per second निकालना है, तो वो भी आ जाएगा नंबर ऑफ फोटॉन्स इंसिडेंट। अगर हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं number of photons incident per second, तो वो भी हम लोग बता सकते हैं इंसिडेंट पर सेकेंड, जो कि किसके बराबर आएगा, वो आ जाएगा हमारे पास इंटू एरिया कर दो, ये टी था, इंटू एरिया कर दोगे तो वो हमारे पास क्या आ जाएगा, E by T into H C by lambda. और ये ई बाई टी तो अपने को दिया ही हुआ है, है ना। तो यहाँ पे अगर हम लोग इंटू एरिया कर देंगे तो यहाँ से अब अपने को क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा हमको number of photons incident per second. और ये हमको पता है ई ई ए बाई टी तो हम लोगों को दिया हुआ है, जो कि क्या है, इंटेंसिटी है ना, ई बाई ए जो हमारी पावर होती है, पावर क्या होती है, पावर तो ये होती है हमारी ई बाई टी, तो पावर पर यूनिट एरिया जो होता है वो इंटेंसिटी होती है। तो number of photons incident per second जो आएंगे वो कितने आ जाएंगे हमारे पास, यहाँ से हम लोग वो बोल सकते हैं I A upon H C by lambda.
ठीक है, तो ये है हमारे number of photons incident per second, है ना। तो अब अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो हम इसको कर देते हैं, तो अब इंटेंसिटी अगर मुझे 3000 एंगस्ट्रॉम वाले का फोटोन नंबर ऑफ फोटोन निकालने हैं तो हमारे पास इंटेंसिटी कितनी होगी, टोटल इंटेंसिटी कितनी थी हमारे पास, अगर हम लोग देखें तो टोटल इंटेंसिटी है मेरे पास 3.6 into ten to the power minus three watt per metre square. ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास जो इसमें इंटेंसिटी होगी वो बाय थ्री कर दिया हम लोगों ने, तो 1.2 into ten to the power minus three, है ना, ये इंटेंसिटी हो गई। इंटू एरिया कर देते हैं, एरिया कितना था हमको दिया हुआ था 0.2, है ना। अब यहाँ से upon H C by lambda, H C का वैल्यू कितना होता है 6.63 into ten to the power minus thirty four, C का वैल्यू हो जाएगा हमारे पास जो कि three into ten to the power eight, और लैम्डा बाई लैम्डा था तो ऊपर लिख सकते हैं हम लोग लैम्डा, जो कि कितना आ रहा है 3000 एंगस्ट्रॉम, तो 3000 into ten to the power minus ten. तो यहाँ से तुमको नंबर ऑफ फोटॉन्स मिल जाएंगे जो कि 3000 एंगस्ट्रॉम वाले होंगे। कितने हैं वो टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स अगर हम लोग देखें तो वो आ रहा है हमारे पास कुछ 3.6 into ten to the power 14 photons हैं, जो कि कितने किससे हो जाएंगे ये 3000 एंगस्ट्रॉम वाली वेवलेंथ से इतने फोटॉन्स इंसिडेंट हुए हैं। वैसे ही अगर हम लोग देखें तो अगर 4000 वाली का देख लेंगे तो 4000 से कितने फोटॉन्स आ जाएंगे, तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सेम ही मेथड हम लोग वापस लगा देंगे, बस क्या चेंज हो जाएगा यहाँ पे 1.2 point two into ten to the power minus three तो वही आएगा, 0.2 एरिया भी वही होगा, और ये 3000 एंगस्ट्रॉम की जगह यहाँ पे हम लोगों को 4000 एंगस्ट्रॉम लेना पड़ेगा, तो 4000 into ten to the power minus ten upon 6.63 into ten to the power minus thirty four into three into ten to the power eight. तो जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास कुछ 4.8, तो 4.8 into ten to the power 14 photons. ठीक है, तो हमारे पास टोटल इतने फोटॉन्स हो गए। तो टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स अगर हम लोग देखेंगे एंड टोटल अगर हम लोग देखेंगे तो वो इन दोनों का सम कर दो, इन दोनों का सम कर रहे हैं तो वो आ रहा है हमारे पास 8.4 into ten to the power 14 photons. इतने फोटॉन्स इंसिडेंट हो रहे हैं उस मेटल सरफेस पे, इतने फोटोन इंसिडेंट हो रहे हैं मेटल सरफेस पे। बट ये सारे के सारे तो इलेक्ट्रॉन नहीं निकाल रहे, क्योंकि हम लोग को यहाँ पे बोल रहा हुआ है कि जो हमारे फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन की एफिशिएंसी है वो वन परसेंट है, तो इसका वन परसेंट होगा, उतने फोटो इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ रहे होंगे। तो हमारे पास number of electrons ejected, number of electrons ejected वो कितने हो जाएंगे, वो हो जाएंगे हमारे पास one by hundred into N total, जो नंबर ऑफ फोटॉन्स निकले थे टोटल फोटॉन्स वो कितना, तो अब total number of electrons ejected कितना आ जाएगा हमारे पास 8.4 into ten to the power 12 electrons per second, इतने इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट हो रहे होंगे पर सेकेंड। तो ये हमारे फर्स्ट पार्ट का आंसर है जो कि ए पार्ट का आंसर है। अब इसमें सेकंड पार्ट में ये पूछ रहे हैं कि अगर 60% इलेक्ट्रॉन अदर टर्मिनल पे रीच कर रहा है, है ना, फोटो इलेक्ट्रिक का हम लोगों को पता है कि दो मतलब एक टारगेट मेटल होता है और एक हमारा दूसरा रिसीवर होता है, तो क्या होता है कि एक से एटम मतलब इलेक्ट्रॉन निकलता है और वो दूसरे रिसीवर पे हिट करता है, तो वो जब वहां तक पहुंचता है तो क्या होता है कि हमारे पास एक फोटो करंट आ जाता है, तो वो पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉन नहीं पहुंच रहे हैं, कितने पहुंच रहे हैं, सिक्सटी परसेंट ही पहुंच रहा है, तो कितना उसका करंट होगा। तो अब सिक्सटी परसेंट पहुंच रहा है तो बी पार्ट में अगर मुझे निकालना होगा तो सिक्सटी परसेंट पहुंच रहा है वहां पे, तो sixty percent of this number.
तो कितना हो जाएगा जो हमारा करंट होगा आई करंट कितना हो जाएगा 60% ऑफ दिस नंबर, इतने इलेक्ट्रॉन्स पर सेकेंड हमारे दूसरे टर्मिनल पे पहुंच रहे हैं, इतने इलेक्ट्रॉन पर सेकंड पहुंच रहे हैं दूसरे टर्मिनल पे। तो ये तो टोटल, अब इनटू अगर मैं चार्ज कर दूंगा, इनटू अगर मैं चार्ज कर दूंगा एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज जो कि कितना होता है 1.6 point six into ten to power minus nineteen, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, ये क्यू बाई टी हो जाएगा ऑब्वियसली, कूलम पर सेकंड आ जाएगा अगर हम लोग देख रहे हैं तो यहाँ पे, है ना, पर सेकंड तो पहले से था, इंटू क्यू भी कर दोगे, है ना, कूलम से मल्टीप्लाई कर दोगे तो कूलम पर सेकंड, और कूलम पर सेकंड ही हमारा करंट होता है, तो यहाँ से हमारे पास करंट भी आ जाएगा जो कि करंट किसके बराबर होगा, ये हो जाएगा हमारा कुछ एट इंटू लगभग लगभग eight into ten to the power minus seven ampere. तो ये हमारा बी पार्ट भी सॉल्व हो गया। वहीं पे अगर हम लोग बात करें थर्ड पार्ट, है ना, सी पार्ट, तो ये बोल रहे हैं कि find the maximum current and stopping potential. अब मैक्सिमम करंट कब आएगा? मैक्सिमम करंट तब आता है किसी भी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में जब हमारे जितने भी इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हुए थे वो सारे के सारे दूसरे टर्मिनल पे पहुंच जाएंगे, तो हमारा करंट जो होगा वो मैक्सिमम हो जाएगा। तो अभी इस बी पार्ट में क्या था कि 60% ही पहुंच पा रहे थे, तो अगर 100% पहुंच जाएंगे तब हमारा करंट कितना होगा? तो I max अगर तुम लोगों को निकालना होगा तो I max निकालने के लिए हम लोग यहाँ पे 60 की जगह 100 ले लेंगे, तो जो हमारा मैक्सिमम करंट आएगा वो कितना आ जाएगा 8.4 point four into ten to the power twelve into one point six into ten to the power minus nineteen, जो कि किसके बराबर आ रहा है, वो आ जाएगा हमारा कुछ 13.44 into ten to the power minus seven ampere. तो ये हमारा मैक्सिमम करंट हो जाएगा। और अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालना होगा तो स्टॉपिंग पोटेंशियल का मतलब क्या होता है, अगर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन भी अगर हमारे दूसरे टर्मिनल पे नहीं पहुंच पाएगा तो हमारा जो है ना वो पोटेंशियल को, उस पोटें, वो नेगेटिव पोटेंशियल को हम लोग क्या बोलते हैं, वो होता है हमारा स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाता है, अगर मैं देखूं यहाँ पे तो मेरे पास, तो अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो हमारे पास क्या होगा कि अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालना है तो हम लोगों को एक इक्वेशन पता होती है आइंस्टीन की फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन, जो कि क्या बोलती है, वो होता है हमारा कि H mu is equal to, या फिर हम लोग ये बोल सकते हैं H mu is equal to phi naught plus K E max, है ना। जो अब होता क्या है कि सबसे पहली बात तो हम लोग को मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निकालनी होगी किसी भी इलेक्ट्रॉन की, है ना, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निकालनी होगी, तो हम लोगों ने कुछ एच म्यू का इंसिडेंट किया, या फिर हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होती है के ई मैक्स, वो किसके बराबर होती है, एच म्यू माइनस फाइव के बराबर, फाइव नॉट के बराबर होती है, है ना। तो यहाँ से हम लोगों ने अब देखो यहाँ पे दो वेवलेंथ थी जो हमारी फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन को सपोर्ट कर रही थी। दो वेवलेंथ कौन कौन सी थी, एक थी हमारी 3000 एंगस्ट्रॉम वाली, एक वेवलेंथ थी हमारी 3000 एंगस्ट्रॉम, और दूसरा वेवलेंथ था हमारा 4000 एंगस्ट्रॉम। तो कौन से में एनर्जी ज्यादा होगी, अगर हम लोग देख रहे हैं तो किसमें एनर्जी ज्यादा होगी, उसी के करस्पॉन्डिंग हमारी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम आएगी। तो ये जो 3000 एंगस्ट्रॉम वाली वेवलेंथ थी इसके करस्पॉन्डिंग हमारी एनर्जी जो होगी वो ज्यादा होगी, है ना। तो यहाँ पे हमको काइनेटिक एनर्जी में एच सी बाई लैम्डा जब हम लोग करेंगे तो उस केस में अपने को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हम लोगों को काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम जब हम लोग निकालेंगे तो वो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम किस कितनी हो जाएगी, तो यहाँ से अगर हम लोग देख रहे हैं तो वो हो जाएगा हमारा 12400।
यहाँ से मैं इसको डिवाइड कर देता हूं तो कितना आ रहा है 12,400 upon 3000 angstrom is equal to H, ये हो गया हमारा, सॉरी के ई मैक्स निकालना है तो के मैक्स जो होगा वो कितना हो जाएगा हमारा 12,400 upon 3000 minus phi naught. Phi naught का वैल्यू कितना था, 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट था, तो ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही आ रहा होगा यहाँ पे, तो हमारे पास ये आ जाएगा कुछ 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और इसी के ई मैक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ई इंटू स्टॉपिंग पोटेंशियल, और वो कितना हो जाएगा 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो यहाँ से हमको स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू मिल जाएगी, वो आ रहा है हमारा कुछ 1.1 वोल्ट। तो ये हो जाएगा हमारा स्टॉपिंग पोटेंशियल जो कि कितना आ रहा है 1.1 वोल्ट आ रहा है। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया है ना, काफी अच्छा क्वेश्चन था। तो इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या दिया हुआ था, इस क्वेश्चन में हमको ये बताया हुआ है कि हमारे पास एक कोई भी मेटल है जिसका इस वर्क फंक्शन है 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और हम लोगों ने उस पर एक लाइट इंसिडेंट करी है जिसकी तीन वेवलेंथ है, 3000 एंगस्ट्रॉम, 4000 एंगस्ट्रॉम और 5000 एंगस्ट्रॉम। तो हम लोग को ये बता, और एक कुछ जो लाइट की इंटेंसिटी थी वो थी हमारी कुछ one three point six into ten to the power minus three watt per metre square. तो अब हम लोगों ने क्या किया कि ये जो इंटेंसिटी होगी, इन्होंने बोला हुआ है क्वेश्चन में कि ये तीनों इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होंगी, तीनों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होगी, तो हर एक वेवलेंथ की जो इंटेंसिटी होगी वो कितनी हो जाएगी 1.2 point two into ten to the power minus three. अब उसके करस्पॉन्डिंग कितने, अब कितने फोटोन इंसिडेंट हो रहे होंगे पर सेकंड, तो फोटोन इंसिडेंट पर सेकंड क्या हो जाएगा, फोटोन इंसिडेंट पर सेकंड हो जाएगा हमारे पास power per unit, power into area, है ना। अगर हम लोग देखें तो वो कितना हो जाएगा पावर इंटू एरिया, तो वो पावर इंटू एरिया क्या हो जाएगा, अगर यहाँ पे देख रहे हैं तो क्या हो जाएगा I into A, power upon energy, है ना, power upon energy, I into A तो पावर होता है, तो पावर अपॉन एनर्जी कर दोगे तो number of photons per second आ जाएगा हमारे पास, number of photon incident per second आ जाएगा। तो वहां से हम लोग फिर एफिशिएंसी दी हुई थी, फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन की एफिशिएंसी को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास number of photo electron ejected आ जाएंगे, फोटो इलेक्ट्रॉन इजेक्टेड आ जाएंगे पर सेकंड। तो वहां से अगर मैं उसको 4 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरे पास करंट आ जाएगा। और उन्होंने ये भी बोला था कि 60% ही पहुंच पा रहे हैं, तो इसका मतलब इंटू पॉइंट सिक्स भी कर देंगे तो वो आ जाएगा। और जब भी हम लोग को स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालना होगा तो स्टॉपिंग पोटेंशियल हमेशा ध्यान रखना, स्टॉपिंग पोटेंशियल वो नेगेटिव पोटेंशियल है जिस वो जो हम लोग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में अप्लाई करते हैं तो क्या होता है कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन भी नहीं पहुंच पा रहा होगा। अब इस वाले क्वेश्चन में क्या था कि दो वेवलेंथ थी, दो वेवलेंथ कौन कौन सी थी, एक थी हमारी 3000 एंगस्ट्रॉम और एक थी हमारी 4000 एंगस्ट्रॉम। तो जो 3000 एंगस्ट्रॉम वाली वेवलेंथ थी उसके करस्पॉन्डिंग एनर्जी ज्यादा रही होगी क्योंकि एच सी बाई लैम्डा होता है, तो 3000 वाली एंगस्ट्रॉम, 3000 एंगस्ट्रॉम वाले की वजह से ज्यादा एनर्जी आ रही होगी। अब वो जो एनर्जी आई है तो वो हम लोगों ने मैक्सिमम मतलब काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए यूज कर लिया। क्यों? क्योंकि 4000 एंगस्ट्रॉम वाले के लिए तो एनर्जी कमी आई, कमी आएगी ऑब्वियसली, ठीक है। तो अब इसके बाद हम लोग आ जाते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। अब इस सेकंड क्वेश्चन में क्या है कि सेकंड क्वेश्चन में हम लोगों को ये बोला हुआ है कि हम लोगों ने एक मेटल स्फीयर लिया जिसके ऊपर हम लोगों ने कुछ वेवलेंथ इंसिडेंट करी है जो कि कितना है 2500 एंगस्ट्रॉम वाली कुछ लाइट हम लोगों ने उसके ऊपर इंसिडेंट कर दी है। इसका वर्क फंक्शन भी हम लोगों को दिया हुआ है, वर्क फंक्शन है यहाँ पे कुछ थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट, है ना। हम लोगों को यहाँ पे ये बताना है कि इस स्फीयर का मैक्सिमम पोटेंशियल कितना होगा। तो इस स्फीयर का मैक्सिमम पोटेंशियल कितना होगा ये हम लोगों को पहले पार्ट में बताना है। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो क्या हो रहा है कि सबसे पहले तो हम लोग वेवलेंथ दिया हुआ है, तो हम लोग ये निकाल देते हैं कि एनर्जी कितनी होगी उसकी। तो एनर्जी का अपने को पता होता है, एनर्जी जो होती है, एनर्जी क्या होती है, E is equal to H C by lambda. तो ये हमारी एनर्जी होती है। तो एनर्जी हो जाएगी 12,400। जब भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना होगा तो हम लोग एच इंटू सी को 12,400 ले लेते हैं। तो उस केस में क्या होगा, ये वेवलेंथ को अपने को किसमें लेना पड़ेगा, वेवलेंथ को हमको एंगस्ट्रॉम में लेना पड़ेगा। तो एंगस्ट्रॉम में वेवलेंथ हम लोगों ने कुछ दिया हुआ है यहाँ पे 2500 है। तो यहाँ से जब मैं देख रहा हूं तो मेरे पास ये आ जाएगा कुछ एनर्जी जो आ रही है इसकी, वो आ गई मेरे पास 4.96 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये मेरे पास इतनी एनर्जी आ गई। इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोगों ने जो लाइट इंसिडेंट करी थी उसका एनर्जी कितना था, उसका एनर्जी था हमारा कुछ 4.96 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब इतनी एनर्जी हम लोगों ने इसके ऊपर इंसिडेंट करी है, तो यहां से हम लोग ये बता सकते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी, के मैक्स जो होगी, वो के मैक्स जो इलेक्ट्रॉन निकल रहा होगा उस के मैक्स कितनी होगी, वो वो हो जाएगी हमारी कुछ 4.96 माइनस, जब हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं तो कितना आ जाएगा, ये वर्क फंक्शन दिया हुआ था अपने को फाइव नॉट, है ना। तो ये ए पार्ट ही सॉल्व हो रहा है अभी तो, तो के ई मैक्स जो आएगा हमारे पास, वो के ई मैक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, के ई मैक्स आ जाएगा हमारे पास 4.96 माइनस थ्री, जो कि किसके बराबर होगा, 1.96 वोल्ट के बराबर, सॉरी 1.96 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर, है ना। अब अगर हम लोगों को मैक्सिमम पोटेंशियल निकालना है स्फीयर का, है ना, मैक्सिमम पोटेंशियल निकालना है स्फीयर का, तो हम लोग क्या कर देंगे, इसी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को हम लोग बराबर कर देंगे किससे, E इंटू we से। 1.96 इलेक्ट्रॉन वोल्ट को अगर हम लोग E इंटू we से बराबर कर देंगे, है ना, तो यहाँ से हम लोगों को पोटेंशियल ऑफ स्फीयर मिल जाएगा, जो कि किसके बराबर आ जाएगा, 1.96 वोल्ट के बराबर आ जाएगा। तो ये जो फर्स्ट पार्ट था हमारा, वो फर्स्ट पार्ट तो सॉल्व हो गया। उस केस में हमारा जो पोटेंशियल आएगा उस स्फीयर का, वो कितना आ जाएगा, 1.96 वोल्ट आ जाएगा। अब वहीं पे अगर हम लोग आगे बढ़े तो इन्होंने क्या बोला कि अगर यहाँ पे जो हमारा स्फीयर है उसका रेडियस है 0.09 मीटर है, 0.09 मीटर है, तो हम लोगों को यहाँ पे ये बताना है, ये होगा find the maximum charge on the sphere. तो अगर स्फीयर का हमारा रेडियस जो है वो 0.09 मीटर है, तो हम लोगों को maximum charge on the sphere बताना होगा। तो अब मुझे ये पता होता है कि जो हमारे स्फीयर का पोटेंशियल होता है, स्फीयर का पोटेंशियल क्या होता है, के क्यू बाई आर होता है, के क्यू बाई आर होता है। तो अगर हमारा मैक्सिमम चार्ज निकालना है अपने को, मैक्सिमम पोटेंशियल तो कितना हो सकता है, 1.96 वोल्ट हो सकता है, क्योंकि हमारे वहां पे मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी जो आ रही थी वो कितनी आ रही थी, 1.96 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ रही थी। तो मैक्सिमम चार्ज जो होगा यहाँ से वो हम लोग निकाल सकते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, पोटेंशियल था हमारा 1.96 is equal to K, K कितना है यहाँ पे 9 into ten to the power nine, और ये हमारा Q max, Q max upon R, radius भी दिया हुआ है हम लोग को क्वेश्चन में 0.09। तो यहाँ से जब हम लोग देख रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं इसको, तो हमारा क्यू मैक्स मैक्सिमम चार्ज जो आ जाएगा इस केस में वो कितना आ रहा है, इसको सॉल्व करने पे हम लोग को मिल जाएगा 1.96 into ten to the power minus eleven coulomb. तो ये हमारा सेकंड पार्ट भी सॉल्व हो गया। तो हम लोग को ये पता चल गया कि उसके ऊपर मैक्सिमम चार्ज कितना आ सकता है, है ना। यहाँ तक मिल गया हम लोगों को। अब इसी के थर्ड पार्ट में ये बोल रहे हैं कि अगर इंटेंसिटी दी हुई है अपने को ten to the power minus two watt per metre square, find after what time तो पोटेंशियल बिकम्स मैक्सिमम। हम लोग को ये मानना है यहाँ पे कि एफिशिएंसी जो है वो हंड्रेड परसेंट है, तो कितने टाइम के बाद जो हमारे एफिशिएंसी होगी, मतलब कितने टाइम के बाद हमारा जो पोटेंशियल होगा वो मैक्सिमम हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे अब हम लोग को क्या करना होगा, अगर देखें तो यहाँ पे हमको दिया हुआ है कि इंटेंसिटी तो दी हुई है कुछ ten to the power minus two watt per metre square, है ना। तो अब अगर हम लोग को ये निकालना है total number of electrons ejected, total number of electrons ejected, तो वो भी हम लोग बात कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉन्स इजेक्टेड अगर हम लोग देख रहे हैं तो वो कितने आ जाएंगे, तो नंबर ऑफ फोटोन जितने, अब देखो एफिशिएंसी तो हमारे पास हंड्रेड परसेंट है, एफिशिएंसी अगर हंड्रेड परसेंट है तो जितने मतलब जितने फोटॉन्स इंसिडेंट हो रहे हैं उतनी ही हमारे इलेक्ट्रॉन निकल रहे होंगे, है ना। जितने फोटोन इंसिडेंट हो रहे हैं उतनी हमारे इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे होंगे। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो हम लोग को इंटेंसिटी दिया हुआ है, है ना। वापस बिल्कुल यूनिटरी मेथड से हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो हमारे पास इंटेंसिटी पता होता है, पावर पर यूनिट एरिया होता है। तो जो पावर होती है वो पावर कितना आ जाता है, अगर मैं यहाँ पे देखूं तो पावर जो होगा हमारे पास वो पावर कितना हो जाता है, intensity into area, intensity per unit, मतलब यहाँ पे अगर हम लोग देख रहे हैं तो पावर पर यूनिट एरिया होता है हमारा इंटेंसिटी। तो पावर जो आएगा वो तो कितना हो जाएगा इंटेंसिटी इंटू एरिया। और अगर मैं इसी को डिवाइड कर देता हूँ, पावर को मैं अगर एनर्जी से डिवाइड कर देता हूँ जो कि किसके बराबर है, एच सी बाई लैम्डा, है ना। तो अगर हम लोग इसको एच सी बाई लैम्डा से डिवाइड कर देते हैं तो हम लोगों को क्या मिल जाता है, हम लोगों को मिल जाता है number of photons incident per second, number of photons incident per second. और एक और बात यहाँ पे ध्यान रखनी है अपने को कि जब number of photons incident per second हम लोग निकाल रहे हैं तो यहाँ पे जो number of electrons ejected per second भी सेम ही होगा। क्यों? क्योंकि टोटल जो हमारी एफिशिएंसी दी हुई है वो हंड्रेड परसेंट है। इसका मतलब क्या हुआ कि जितने फोटोन इंसिडेंट हुए थे सारे के सारे फोटोन ने इलेक्ट्रॉन निकाले होंगे, तो इसका मतलब वहां पे एफिशिएंसी कितनी हो गई, हंड्रेड परसेंट हो गई। तो अब यहाँ पे हम लोग इसको सॉल्व कर देते हैं। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इजेक्टेड अगर हम लोग देख रहे हैं तो total number of electrons ejected जो आ रहा है मेरे पास वो हम लोग क्या बोल सकते हैं, इंटेंसिटी दिया हुआ है हमको, इंटेंसिटी यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है जो कि कितना दे रखा है, ten to the power minus two. तो देखो ten to the power minus two into area, area अगर हम लोग देखेंगे तो एरिया कितना हो जाएगा हमारा, उसका एरिया जो होगा वो, अब हमको देखो यहाँ पे जब लाइट इसके ऊपर गिर रही है, है ना, एक और यहाँ पे एक अच्छा हमको ध्यान रखना है यहाँ पे कि जब लाइट इसके ऊपर हम लोगों ने इंसिडेंट किया था, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा कि हम लोगों को प्रोजेक्टेड एरिया लेना पड़ेगा। जैसे हम लोग फ्लक्स निकालने के लिए, फ्लक्स कैलकुलेट करने के लिए करते थे, तो हम लोग को क्या मानना पड़ेगा कि जो यहाँ पे जो लाइट इंसिडेंट हुई है तो कितने इफेक्टिव एरिया में से जो लाइट इंसिडेंट हो रही होगी, तो वो क्या होगा कि हमको प्रोजेक्टेड एरिया लेना होगा। तो अगर मैं इस स्फीयर को दीवार पे प्रोजेक्ट कर दूं या फिर इस दीवार पे चिपका दूं मैं, तो क्या हो जाएगा कि हमारे जो स्फीयर होगा उसका एरिया, वो स्फीयर जो है वो दीवार पे क्या बन जाएगा, सर्कल बन जाएगा। तो वो जो प्रोजेक्टेड एरिया आ रहा होगा हमारे पास, उस सर्कल का एरिया लेना पड़ेगा अपने को, और वो सर्कल का एरिया कितना होगा, पाई आर स्क्वायर. तो आई तो है मेरे पास ten to the power minus two और एरिया जो है वो हम लोग ले लेंगे पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ से जब मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ तो ये आ जाएगा मेरे पास पाई इंटू आर स्क्वायर, है ना। ये पाई आर स्क्वायर क्यों लिया है, आई होप ये समझ में आ गया होगा। तो हम लोगों ने इसको पाई आर स्क्वायर ले लिया इंटू, अब upon H C by lambda, H into C, तो एच सी तो कितना हो जाएगा six point six three into ten to the power minus thirty four into three into ten to the power eight by lambda. Lambda उन्होंने दिया हुआ है क्वेश्चन में ट्वेंटी फाइव हंड्रेड एंगस्ट्रॉम। रेडियस भी दिया हुआ है, रेडियस कितना है पॉइंट जीरो नाइन मीटर है, रेडियस है हमारा पॉइंट जीरो नाइन मीटर है। तो यहाँ से अब हम लोगों को क्या मिल जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास total number of electrons ejected. तो अगर हमारे पास total number of electrons ejected आ जाएंगे, तो अब हमारे पास total number of electrons ejected per second ये इतना है, है ना। और अब क्या हुआ कि हमारे पास टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने निकलेंगे तब हमारे पास चार्ज इतना आएगा। तो चार्ज का पता है हम लोगों को, चार्ज पता है क्यू मैक्स जो कि दिया हुआ है हमको one point nine six into ten to the power minus eleven coulomb. तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हम लोग यहाँ से निकाल सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, ये जो क्यू था, है ना, ये टोटल चार्ज जो था हमारे पास one point nine six into ten to the power minus eleven upon एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज, क्योंकि ये तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन से मिलके इतना टोटल चार्ज आ रहा होगा, तो अब कितने इलेक्ट्रॉन से मिलके आ रहा होगा, तो उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हम लोग इसको डिवाइड कर देंगे one point six into ten to the power minus nineteen से। तो यहाँ से हम, हम लोगों को क्या मिल जाएगा, ये ये मिल गया हम लोगों को total number of electrons ejected. तो वो आ रहा है हमारे पास कुछ one point six into ten to the power eight electrons. तो ये हमारे पास 1.6 point six into ten to the power eight electron आ रहा है। अब यहीं से जब मुझे टाइम निकालना होगा तो टाइम निकालने के लिए अब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा कि कितना टाइम लगेगा। तो टाइम निकालने के लिए अब हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहाँ से हम लोग ये बोल सकते हैं कि टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो हम लोग को रिक्वायर्ड है, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हम लोग को जो रिक्वायर्ड है, total number of electrons upon total number of electrons ejected per second, total number of electrons ejected per second. तो इसी को जब हम लोग इन दोनों को डिवाइड कर देंगे तो हम लोगों को फाइनल आंसर मिल जाएगा। तो total number of electrons ejected per second, तो इन दोनों को डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास टाइम आ जाएगा जो कि किसके बराबर आएगा, 0.4 into ten to the power minus six second, जिसको हम लोग बोल सकते हैं 0.4 माइक्रो सेकेंड। तो यही हमारा आंसर है। तो ये क्वेश्चन खत्म हो गया। अब हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। तो इसमें क्या बोल रहे हैं कि light of intensity ten to the power minus five watt per metre square falls on a sodium photocell of surface area three centimetre square. So उसका हम लोगों को सरफेस एरिया यहाँ पे थ्री नहीं टू ले लेते हैं इसको। तो सरफेस एरिया जो है हमारे पास वो टू सेंटीमीटर स्क्वायर है। और हम लोगों को ये बताना है कि अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि assume that the top five layers of sodium absorb the incident energy. तो स्टार्टिंग की पांच लेयर जो है वो इंसिडेंट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रही है। तो हम लोग को ये बताना है कि estimate the time required for photo electric emission in the wave picture of radiation. अब देखो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो होता है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट किसमें होता है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है उसमें हम लोग क्या मानते हैं कि जो लाइट है वो फोटोन की तरह बिहेव कर रही है, पार्टिकल की तरह बिहेव कर रही है। बट इस क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोला गया है कि हम लोगों को वेव पिक्चर मानना है, वेव पिक्चर ऑफ रेडिएशन मानना है। तो और वर्क फंक्शन ऑफ मेटल दिया हुआ है हम लोगों को दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और बोल रहे हैं कि one free electron is present in ten to the power minus twenty metre square area, मतलब ten to the power minus twenty metre square area में कितने एक फ्री इलेक्ट्रॉन है, है ना। तो अब हम लोगों को यहाँ पे ये बताना है कि कितने टाइम के बाद वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट चालू हो जाएगा। तो अब हम लोग यहाँ पे सबसे पहले तो ये निकाल सकते हैं, यहाँ पे ये बोल सकते हैं हम लोग कि energy incident, energy incident per second per layer per electron, per layer per electron. तो ये क्या है कि अब देखो यहाँ पे हम लोग को क्या निकाल, यहाँ पे मैं ये क्या लिख रहा हूँ, energy incident per second per layer per electron. मतलब क्या हो रहा है कि पांच लेयर्स हैं हमारे पास। अब हम लोगों ने जो एनर्जी इंसिडेंट करी है तो पर लेयर कितनी एनर्जी मिल रही है, पर मतलब एनर्जी पर सेकेंड पर लेयर कितनी मिल रही है और पर इलेक्ट्रॉन कितनी मिल रही है। अगर उन पांच लेयर में कोई एक इलेक्ट्रॉन है तो उस इलेक्ट्रॉन को पर सेकंड कितनी एनर्जी मिल रही है वो हम लोग को यहाँ पे निकालना है। तो अभी यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो हमको इंटेंसिटी दिया हुआ है, तो इंटेंसिटी को हम लोग आई इंटू ए लिखेंगे तो वो क्या हो जाएगा हमारा पावर, तो ये एनर्जी पर सेकंड हो गया। अब कितनी लेयर्स थी हमारे पास, वो जो लेयर्स थी वो हमारे पास टोटल लेयर्स कितनी थी, वो थी हमारे पास टोटल लेयर्स पांच लेयर्स थी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास टोटल पांच लेयर्स थी, है ना। तो जो एक लेयर पे अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो एक लेयर पे जो एनर्जी आ रही होगी वो एनर्जी किसके बराबर आ गई, वो आ रही है हमारे पास two into ten to the power minus twenty six joule per second.
इतनी एनर्जी आ गई है ना। अब इन्होंने क्या बोला है, इसके बाद ये बोल रहे हैं कि एक फ्री इलेक्ट्रॉन है ten to the power minus twenty metre square में, एक फ्री इलेक्ट्रॉन है ten to the power minus twenty metre square में, तो वन मीटर स्क्वायर में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स अगर हम लोग बात करेंगे तो वो कितने हो जाएंगे, वो हो जाएंगे हमारे पास one upon ten to the power minus twenty, तो वो हो गए हमारे पास ten to the power minus twenty electrons per metre square. इतने टोटल नंबर ऑफ हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स आ गए पर मीटर स्क्वायर, है ना। अब क्या हो रहा है कि हम लोगों को एनर्जी जो है, अब इसका वर्क फंक्शन दिया हुआ है हमारे पास टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो इतनी एनर्जी चाहिए होगी हम लोगों को, इतनी एनर्जी चाहिए होगी मुझे इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए। तो वो जो एनर्जी हमारे पास, वो एनर्जी कितनी है, टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। अब ये जो टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी है, ये जो टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी है, है ना, तो अब एक इलेक्ट्रॉन पे, एक इलेक्ट्रॉन पे हमारे पास जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो आ रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स तो कितने आ रहे हैं हमारे पास, ten to the power twenty आ रहे हैं टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो इतने टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। तो अब हम लोग यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि हमारे पास कितनी है टोटल, अगर हम लोग देखें तो कितनी है एनर्जी पर सेकेंड है हमारे पास, ये हो जाएगी ten to the power minus twenty six, ये तो एक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी है, into total number of electrons कितने हैं ten to the power twenty, इतने total number of free electrons है हमारे पास, ठीक है, इनटू अब क्या हो जाएगा, इनटू टाइम कर देते हैं, क्योंकि ये तो एनर्जी पर यूनिट टाइम था, इनटू टाइम कर दूंगा, मान लो वही टाइम तो हम लोग को निकालना है, तो इनटू हम लोगों ने टाइम कर दिया कि इतने टाइम में वही टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाली एनर्जी आ गई होगी। तो यहाँ से जब हम लोग इसको सॉल्व कर रहे हैं तो देखो इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, two into one point six into ten to the power minus nineteen joule is equal to two into ten to the power minus twenty six into ten to the power twenty into T. और जब इसको हम लोग देखते हैं तो ये जो टाइम अप्रोक्सीमेटली इक्वल आता है वो ten to the power seven second आता है। तो ten to the power seven second अगर हम लोग इसको डेज में कैलकुलेट करें तो वो आ जाएगा कुछ वन एट्टी डेज के बराबर, है ना। तो अगर हम लोग वेव पिक्चर मानेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को, तो वो वेव पिक्चर में क्या होगा कि फोटो फोटोन निकल मतलब इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होने के लिए एक सौ अस्सी दिन ले रहा है, है ना। बट ऐसा होता नहीं है। बाकी अगर हम लोग देखेंगे तो क्या होता है कि जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है वो तो इंस्टेंटेनियस होता है, वन नैनो सेकेंड निकलता है, वन नैनो सेकेंड लगता है जब इलेक्ट्रॉन को बाहर आने के लिए, है ना, बहुत ही कम टाइम लगता है। जैसे ही हम लोगों ने लाइट इंसिडेंट करी एकदम से इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाता है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी सॉल्व हो गया। अब हम लोग आ जाते हैं Modern Physics के ही डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन पे। तो डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन में हम लोग क्या कंसिडर करते हैं, हम लोग ये मानते हैं कि जो हमारा मैटर है वो एक वेव की तरह बिहेव कर रहा होगा। क्यों? क्योंकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट समझाने के लिए यहाँ पे हम लोगों ने क्या माना था कि लाइट जो है वो एक पार्टिकल की तरह बिहेव कर रही है। तो उसी हाइपो उसी के करस्पॉन्डिंग हम लोग को ये भी देखना पड़ेगा कि जो हमारा मैटर होता है वो भी क्या होगा, वो भी कैसे बिहेव करेगा, वो भी हमारा एक वेव की तरह बिहेव कर सकता है। तो जो यहाँ पे जो हम लोग बात कर रहे हैं डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन, तो इसका मतलब जो रेडिएशन हम लोग अभी तक लाइट मानते थे तो उसका हम लोग को पार्टिकल नेचर भी देखना होगा, है ना। तो अगर पार्टिकल नेचर देखेंगे तो इसका मतलब क्या होगा कि हमको उसका मोमेंटम के बारे में बात करनी होगी, हमको उसके एनर्जी के बारे में बात करनी होगी। क्यों? क्योंकि कोई भी अगर पार्टिकल होता है और वो अगर ट्रेवल कर रहा है तो ऑब्वियसली उसके पास एनर्जी भी होगी और उसके पास मोमेंटम भी होगा। तो यही बात हम लोगों को यहाँ पे करनी है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है हम लोगों को कि एक मिरर है हमारे पास, स्मॉल मिरर जिसका मास m है और रेडियस r है और suspended by a light thread of length L, length L के थ्रेड से वो मतलब सस्पेंड किया हुआ है और एरिया जो है उस मिरर का वो कितना है, पाई आर स्क्वायर है। Find the theta angle by which the thread is deflected if the radiation intensity I is incident on the mirror. तो देखो सबसे पहली बात तो हम लोगों को ये समझना पड़ेगा कि ये हमारा कोई मिरर था। अब अगर ये मिरर था तो इसके ऊपर हम लोगों ने लाइट को इंसिडेंट किया, लाइट को इंसिडेंट किया तो अब मिरर क्या होता है, एक परफेक्ट परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग होता है। तो जो भी लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट हो रही होगी वो लाइट वापस रिफ्लेक्ट भी हो रही होगी। अगर हम लोगों ने यहाँ पे लाइट को इंसिडेंट किया था तो वो जो लाइट है वो रिफ्लेक्ट भी हो रही होगी। तो अभी क्या हो रहा होगा कि जब लाइट रिफ्लेक्ट हुई है तो यहाँ पे परफेक्टली रिफ्लेक्ट हो गई होगी लाइट, तो यहाँ पे कुछ मोमेंटम का चेंज हुआ होगा। अगर मान लो इनिशियल मोमेंटम पी था, है ना, पी आई था, तो फाइनल मोमेंटम पी एफ होगा और ये दोनों बराबर ही होंगे। तो डेल्टा पी अगर हम लोग बात कर रहे हैं चेंज इन मोमेंटम, तो वो किसके बराबर होना चाहिए, टू पी के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पे जब हम लोग प्रेशर की बात करते हैं, देखो यहाँ पे होता क्या है ना, एक क्वांटिटी होती है, एक टर्म होती है रेडिएशन प्रेशर। तो ये जो रेडिएशन प्रेशर है ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टर्म है, रेडिएशन प्रेशर। ये रेडिएशन प्रेशर हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये होता है force upon area, force upon area. तो फोर्स अपॉन एरिया इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, अब जैसे फोर्स अपॉन एरिया है तो इसको हम लोग ये बोल सकते हैं, है ना। अभी अगर हम लोग देखें तो पावर, पावर क्या होता है, पावर होता है इंटेंसिटी इनटू एरिया। पावर अगर हम लोग बात करेंगे तो पावर जो होता है, पावर होता है हमारा इंटेंसिटी इनटू एरिया, है ना, पावर होता है ये। अब हमको ये भी पता है कि पावर जो होता है वो फोर्स इनटू वेलोसिटी होता है, तो हम लोग फोर्स बता सकते हैं। फोर्स क्या होता है, पावर अपॉन वेलोसिटी। और अगर हम लोग रेडिएशन की बात कर रहे हैं, लाइट की बात कर रहे हैं, तो उसमें वेलोसिटी क्या होगी, स्पीड ऑफ लाइट होगी। तो फोर्स जो आ जाएगा वो फोर्स किसके बराबर आ जाएगा, आई ए बाई सी के बराबर आ जाएगा, है ना, आई ए बाई सी के बराबर आ जाएगा। तो आई ए बाई सी के बराबर आ गया, तो यहाँ से अगर मुझे प्रेशर निकालना होगा तो वो फोर्स अपॉन एरिया, तो वो जो रेडिएशन प्रेशर आ रहा है वो रेडिएशन प्रेशर किसके बराबर होगा, रेडिएशन प्रेशर आ जाएगा हमारा आई बाई सी के बराबर, ठीक है। यहाँ पे अगर मान लो कि कोई भी रेडिएशन अगर किसी सरफेस पे हिट हुआ है और अगर रे जो है वो पूरी की पूरी एब्जॉर्ब हो गई है, रे जो है वो पूरी की पूरी एब्जॉर्ब हो गई है, तो इसका मतलब जो उसका मोमेंटम का चेंज था वो तो पहले इनिशियल मोमेंटम अगर पी था तो फाइनल मोमेंटम कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तब उस केस में वो जो फोर्स लगा रहा होगा, तब उस केस में वो जो फोर्स लगा रहा होगा वो फोर्स कितना लग रहा होगा, वो फोर्स लग रहा होगा हमारा I A by C. But अगर मान लो कि वो रिफ्लेक्ट कर देगा, अगर वो पूरी की पूरी लाइट को रिफ्लेक्ट कर देगा तो वो हमारा जो मोमेंटम आएगा, मतलब चेंज इन मोमेंटम वो तो टू पी हो जाएगा। तो उस केस में जो जो फोर्स लग रहा होगा वो फोर्स कितना लग रहा होगा, two into I A by C. तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, मतलब फोर्स की बात करें तो वो कितना लग रहा होगा, two into I A by C. तो अगर परफेक्टली एब्जॉर्बिंग होगा।
परफेक्टली एब्जॉर्बिंग होगा तब उस केस में क्या होगा, जो फोर्स लग रहा होगा वो फोर्स कितना लग रहा होगा, आई ए बाई सी लग रहा होगा। और अगर हम लोग बात कर रहे हैं परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग होगा, है ना, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग की अगर बात करेंगे तब उस केस में जो फोर्स लग रहा होगा वो फोर्स कितना लग रहा होगा, वो डबल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मोमेंटम का चेंज जो होगा वो क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, तो इस वजह से फोर्स भी डबल आ जाएगा, तो वो टू आई ए बाई सी हो जाएगा। इस केस में जो हम लोग को दिया हुआ है यहाँ पे यही बोला हुआ है कि एक मिरर था जो कि हैंग कर रहा था, किससे हैंग कर रहा था, हमारी एक थ्रेड से हैंग कर रहा है जिसका लेंथ एल है, और यहाँ से तुम लोगों ने उसके ऊपर लाइट को इंसिडेंट किया था, ये लाइट इंसिडेंट करी है हम लोगों ने, तो वो कुछ एंगल बना लेगा, ऐसा कुछ थीटा एंगल बना रहा है वो, है ना। तो अब यहाँ पे अब हम लोग क्या बोल सकते हैं, अगर मैं इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा तो इसके फ्री बॉडी डायग्राम में क्या क्या फोर्स लग रहे होंगे, एक तो ये टेंशन लग रहा होगा टी, नीचे लग रहा होगा एम जी, और यहाँ पे एक फोर्स लग रहा होगा जो कि एफ, ये वाला फोर्स है जो हम लोग बात कर रहे हैं। अगर परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग है, है ना, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग है, ऑब्वियसली मिरर तो रिफ्लेक्ट ही करता है, तो ये वाला फोर्स एफ इधर लग रहा होगा। तो यहाँ से जब हम लोग बात करेंगे तो अगर मैं इसको रिजॉल्व करूं टेंशन को तो ये आ जाएगा हमारे पास टी साइन थीटा, ये हो जाएगा हमारा टी कॉस थीटा। तो अगर मैं इसकी इक्वेशन लिखूंगा तो इक्वेशन क्या आ जाएगी, इक्वेशन आ जाएगी हमारे पास T sine theta is equal to F, और एफ जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, two I A by C. तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा T into sine theta is equal to two I A by C. और एक और इक्वेशन यहाँ से हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहाँ से एक और इक्वेशन अगर हम लोग वर्टिकल डायरेक्शन से देखें तो वो आ जाएगी T cos theta is equal to M G. अब इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दो, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को अगर हम लोग डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, tan theta is equal to, यहाँ से मैंने डिवाइड कर दिया तो two I A by C M G. तो यहाँ से हमारे पास फर्स्ट पार्ट वाला तो सॉल्व हो गया। तो अगर थीटा निकालना होगा तो थीटा जो आएगा वो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा tan inverse of two I A by C M G. तो इतना ही एंगल वो वर्टिकल के साथ बना रहा होगा इक्विलिब्रियम में, है ना। अब यहाँ पे इन्होंने ये बोला है सेकंड पार्ट में कि find the angle by which the thread is deflected if a short pulse of laser of energy E is incident normally on the mirror. देखो इन दोनों पार्ट में डिफरेंस है। फर्स्ट पार्ट में हम लोग क्या कर रहे थे, हम लोग इंटेंसिटी दिए ही जा रहे थे, मतलब एनर्जी दे ही रहे थे हम लोग, है ना, मतलब लाइट को हम लोगों ने ऐसे ऑन करके छोड़ दिया। सेकंड पार्ट में हम लोगों ने क्या किया, सेकंड पार्ट में हम लोगों ने एक लेजर थी उसको हम लोगों ने बस ऐसे बटन ऑन करके बंद कर दिया। कितने टाइम के लिए दिया हम लोगों ने, energy is incident normally on the short pulse, मतलब बस उसको थोड़ी सी देर के लिए दिया और उसको बंद कर दिया। तो अभी क्या होगा, इसका मतलब ये होगा, इसका मतलब ये है कि जैसे यहाँ पे हमारे पास ये मिरर था, है ना, मिरर था। अब क्या हुआ कि तुमने यहाँ पे लेजर जो थी उस लेजर को ऑन किया और छोड़ दिया, तो क्या होगा, एक पल्स बन जाएगी, वो पल्स जाके उसको हिट करेगी। अब पल्स, अब ये कोलिजन वाला क्वेश्चन हो गया, पल्स हिट करेगी तो अभी क्या होगा कि ये जो है ये स्विंग करेगा, ये स्विंग करेगा, है ना, यहाँ तक जाएगा, मैक्सिमम एंगल बनाएगा और फिर वो नीचे आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन को जब मुझे सॉल्व करना होगा तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अब अपने को क्या करना पड़ेगा, एनर्जी कंजर्वेशन वाला पार्ट यूज करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे जब वो टकराएगी पल्स तो वहां पे मोमेंटम का change, delta P, change in momentum, change in momentum हम लोग क्या बोल देंगे, वो हो जाएगा टू ई बाई सी के बराबर हो जाएगा, है ना। हम लोगों को ये पता है कि एनर्जी जो होती है वो क्या होती है, एच सी बाई लैम्डा होती है। मोमेंटम क्या होता है, एच अपॉन लैम्डा होता है, तो ई बाई सी हो जाएगा मोमेंटम। बट यहाँ पे चेंज इन मोमेंटम क्या होगा कि अगर वो मिरर था, मिरर था तो क्या होगा कि वो टकराएगी ऐसे और वापस भी जाएगी, तो चेंज इन मोमेंटम अगर हम लोग बात करेंगे तो वो two into H upon lambda हो जाएगा, है ना, तो two into E by C हो जाएगा, तो two into E by C हम लोगों ने लिख दिया। तो ये मिरर का मास दिया हुआ है हमको एम, तो इसी को हम लोग क्या बोल देंगे, एम इंटू वी, क्योंकि वो जो पूरा का पूरा मोमेंटम चेंज था, है ना, वो क्या होगा, initial momentum is equal to final momentum हम लोग कर देंगे। तो जो इसकी वजह से इंपल्स लगा होगा, है ना, इंपल्स को हम लोग चेंजिंग मोमेंटम बोलते हैं, तो वो जो इंपल्स लगा होगा वो कितना होगा, टू ई बाई सी, उसको हम लोगों ने किसके बराबर लिख दिया, एम वी के बराबर। तो यहाँ से हमारे पास वेलोसिटी आ जाएगा, जो कि इसको मिल जाएगा, ये वेलोसिटी we मिल जाएगा इसको, वो वेलोसिटी कितना आ रहा है हमारे पास, two E by M C, ठीक है। अब क्या हो रहा होगा, अब हमारे पास तो ये बिल्कुल सर्कुलर मोशन वाला या वर्क फॉर एनर्जी वाला क्वेश्चन हो गया है कि यार एक पार्टिकल है, ये we speed से जा रहा है, तो वो मैक्सिमम कितनी हाइट तक जाएगा, तो ये थीटा निकालना होगा अपने को, कितने एंगल तक जाएगा। तो यहाँ से अब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एनर्जी कंजर्वेशन। तो अगर ये लेंथ एल था, ये लेंथ एल था, तो ये वाला जो लेंथ आएगा, ये लेंथ कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा L into one minus cos theta. तो अब यहाँ पे हम लोग एनर्जी कंजर्वेशन कर देते हैं, जो कि हम लोग क्या बोल सकते हैं, energy conservation, gain in gravitational potential energy, gain in gravitational potential energy will be equal to loss in kinetic energy. Gain in gravitational potential energy will be equal to loss in kinetic energy. तो यहाँ से जब हम लोग देख रहे हैं तो gain in gravitational potential energy कितना हो जाएगा, mgl into one minus cos theta, और लॉस इन काइनेटिक एनर्जी अगर हम लोग देख रहे हैं तो initial kinetic energy half m v square था, फाइनल काइनेटिक एनर्जी तो जीरो ही था, तो यहाँ से हम लोगों को वी मिल जाएगा। तो अगर मुझे इसको सॉल्व करना होगा तो अब मैं इसको आराम से सॉल्व कर सकता हूँ, तो एम से एम तो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास एक और बात ये भी है कि थीटा इज स्मॉल, थीटा बहुत ही छोटा होगा ऑब्वियसली, एक पल्स है, है ना, उसमें कितना ही मोमेंटम होता है। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, one minus cos theta is equal to v square by two g L. तो कॉस थीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा को हम लोग two sine square theta by two minus one लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास ये आ जाएगा two sine square theta by two is equal to v square by two g L. तो अब यहाँ से अगर हम लोग देख रहे हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास।
ये अगर मैं इसको यहाँ पे, तो अब इसके बाद हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, sine square theta by two is equal to V square by four G L. तो यहाँ से मैं इसको ये बोल सकता हूँ कि साइन थीटा बाई टू जो होगा वो हो जाएगा हमारे पास V by two root G L, और मतलब V by two root G L हो गया। और साइन थीटा बाई टू जो है, है ना, v का वैल्यू हम लोगों को पता होगा, साइन थीटा को हम लोग थीटा लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि एंगल बहुत ही छोटा है, है ना, थीटा एंगल बहुत ही छोटा होगा, तो इसको फाइनली हम लोग theta by two is equal to V by two root G L, और फाइनली हम लोग v का वैल्यू पुट कर देंगे, वो v जो हम लोगों ने ऊपर कैलकुलेट किया था two E by M C, तो ये जो वैल्यू है इसको हम लोग यहाँ पे पुट कर देते हैं, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो ये जो थीटा होगा, थीटा फाइनली सॉल्व करके आ रहा है हमारे पास two E by M C into under root G L. तो ये हमारा सेकंड पार्ट भी सॉल्व हो गया, ठीक है। तो ये एक बात हम लोगों ने यहाँ पे ये सीखी है कि जब भी हम लोग परफेक्टली एब्जॉर्बिंग सरफेस लेते हैं तो उस केस में जो फोर्स लग रहा होता है वो आई ए बाई सी लगता है। जब हम लोग परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस ले लेंगे तो वो जो रेडिएशन प्रेशर की वजह से फोर्स लग रहा होगा वो कितना लग रहा होगा, two I A by C लग रहा होगा, है ना। तो ये भी क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन, मतलब इसी के इसी में सेकंड क्वेश्चन पे। अब उस सेकंड क्वेश्चन में हम लोगों को यहाँ पे ये बताना है कि find the de Broglie wavelength of thermal neutron at 927 degree Celsius, है ना। तो अब थर्मल न्यूट्रॉन की बात हो रही है, तो सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी जो होता है वो हमारा P square by two M होता है। काइनेटिक एनर्जी मतलब kinetic energy half M V square होता है, मोमेंटम एम इंटू we होता है, तो उसी रिलेशन से हम लोगों ने काइनेटिक एनर्जी को P square by two M लिख दिया। और अब वो थर्मल एनर्जी जो होती है, थर्मल एनर्जी क्या लिख सकते हैं हम लोग, three by two K T, three by two K T लिख सकते हैं। के जो होता है, के क्या होता है, ये होता है हमारा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, के जो होगा हमारा वो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट होगा। तो यहाँ से अगर मुझे टेम्परेचर, टेम्परेचर हमेशा ध्यान रखना है हम लोगों को कि हम लोगों को केल्विन में ही पुट करना होगा, है ना। तो P square by two M, तो अब पी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, जो हमारा यहाँ से अगर देख रहे हैं तो मोमेंटम जो आ रहा है ये तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ रहा है हमारे पास थ्री एम के टी, ये हो जाएगा हमारे पास मोमेंटम। अब मोमेंटम जो होता है डी ब्रोगली वेवलेंथ वो कितना होता है, एच अपॉन लैम्डा। तो यहाँ से अब हमारे पास एच अपॉन लैम्डा जब मैं पुट करूंगा इसको तो is equal to under root three M K T, तो यहाँ से हमारे पास लैम्डा आ जाएगा जो कि किसके बराबर हो जाएगा, H upon under root three M K T. तो यहाँ से के जो होगा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट वो तो होता है one point three eight into ten to the power minus twenty three. Temperature दिया हुआ है nine twenty seven degree Celsius, obviously kelvin में करना पड़ता है हम लोगों को, तो वो कितना हो जाएगा टू सेवेंटी थ्री प्लस कर देंगे तो यहाँ से हमारे पास बारह सौ केल्विन आ जाएगा। और मास ऑफ न्यूट्रॉन हम लोग को पता होता है वो होता है one point six seven into ten to the power minus twenty seven K G. और जब हम लोग इसको कैलकुलेटर से या फिर बिना कैलकुलेटर के भी सॉल्व कर सकते हैं, तो जब मैं सॉल्व करता हूँ इसको तो लैम्डा आ जाता है मेरे पास जो कि वेवलेंथ है, वो वेवलेंथ कितना आ जाएगा 0.67 एंगस्ट्रॉम। तो यही हमारा आंसर होगा, है ना। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा कि न्यूट्रॉन जो होता है, न्यूट्रॉन का भी कुछ ना कुछ वेवलेंथ होता है, डुअल नेचर है, है ना। तो जैसे कि रेडिएशन अगर जो है, रेडिएशन अगर हमको ये बता सकता है, वो पार्टिकल की तरह बिहेव कर सकता है, तो पार्टिकल भी तो वेव की तरह बिहेव कर ही सकता है। तो वही हम लोगों ने यहाँ पे देखा, तो हमारे पास वेवलेंथ जो आई है वो वेवलेंथ कितनी आ गई, 0.67 एंगस्ट्रॉम आ गई। अब हम लोग आ जाते हैं एटॉमिक फिजिक्स वाले पार्ट में। तो एटॉमिक फिजिक्स में जो हम लोग को इम्पोर्टेंट चीजें पढ़नी होती हैं वो होता है, एक तो सबसे इम्पोर्टेंट हम लोग को बोर्स मॉडल पढ़ना होता है। बोर्स मॉडल, तुम लोग को बोर्स मॉडल के बारे में अगर और पढ़ना है तो तुम लोग हमारे वीडियो पे रेफर कर सकते हो, जो कि बोर्ड का जो हम लोगों ने क्लास लिया था एटम्स वाला, है ना, वन शॉट वीडियो बनाया है, तो उसी पे बोर्स मॉडल बहुत ही अच्छे से समझाया हुआ है, तुम लोग वहाँ से उसको समझ सकते हो। यहाँ पे हम लोग उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं और कुछ बोर्स मॉडल के कुछ फॉर्मूले जो होते हैं, इंपॉर्टेंट फॉर्मूले जो हम लोग को यहाँ पे यूज आएंगे, उसके बाद हम लोग कर लेंगे, है ना। तो सबसे पहले यहाँ पे एक क्वेश्चन कर लेते हैं। तो क्वेश्चन में क्या आ रहा है कि एक क्वेश्चन है हमारे पास कि find the impact parameter for which the alpha is scattered by an angle theta where the initial kinetic energy of particle is 10 million electron volt, और जो वो z दिया हुआ है उस पार्टिकल का, है ना, वो कितना है पार्टिकल का जो z दिया हुआ है वो है हमारा कुछ 79 है। तो बेसिकली हो क्या रहा है कि यहाँ पे एक कोई पार्टिकल है, जैसे फॉर एग्जांपल एक न्यूक्लियस है, यहाँ से हम लोगों ने एक अल्फा पार्टिकल को स्कैटर किया है। अब क्या हो रहा होगा कि ये अल्फा पार्टिकल ऐसे आया होगा और वो कुछ 90 डिग्री एंगल पे टर्न हो गया, 90 डिग्री एंगल पे टर्न हो गया है। तो हम लोगों को ये बताना है कि ये इम्पैक्ट पैरामीटर कितना होगा। तो इम्पैक्ट पैरामीटर बेसिकली क्या होता है कि उसके न्यूक्लियस के सेंटर से उसके लाइन ऑफ मोशन का डिस्टेंस, उसको हम लोग बोलते हैं, ये होता है बी से रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग इम्पैक्ट पैरामीटर को, तो वही हमारा कुछ बी है। अब यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन होता है जो कि अपने को पता होना चाहिए, वो रिलेशन होता है relation between impact parameter and scattering, relation between impact parameter and scattering. तो वो हम लोगों को पता होना चाहिए, ये डायरेक्ट याद कर सकते हैं हम लोग, इसका डेरिवेशन नहीं करेंगे हम लोग, है ना। तो ये स्कैटरिंग एंगल और मतलब इम्पैक्ट पैरामीटर के बीच में एक रिलेशन होता है, वो जो रिलेशन होता है वो कुछ ये होता है K Q one Q two upon two into kinetic energy into cot of alpha by two. ये जो काइनेटिक एनर्जी है, ये काइनेटिक एनर्जी ऑब्वियसली किसकी होगी, ये हमारे अल्फा पार्टिकल की होगी, अल्फा पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी ये होगी। के क्यू वन क्यू टू जो है वो तो चार्जेस हैं, तो यहाँ पे एक चार्ज तो अल्फा पार्टिकल था, तो उसके ऊपर कितना चार्ज होता है, टू ई के बराबर होता है। और यहाँ पे अगर हम लोग देख रहे हैं दूसरा पार्टिकल जिसका एटॉमिक नंबर 79 है, तो उसका चार्ज कितना हो जाएगा, 79 इंटू ई हो जाएगा। तो जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो इम्पैक्ट पैरामीटर में हम लोग सारी वैल्यूज पुट कर देंगे।
तो के जो होगा, के कितना हो जाएगा nine into ten to the power nine into जो क्यू वन चार्ज होगा वो क्यू वन चार्ज कितना हो जाएगा two into E, two into E जो है वो one point six into ten to the power minus nineteen. Q two जो है, क्यू टू कितना हो जाएगा, क्यू टू हो जाएगा seventy nine into ten to the power minus nineteen upon two into kinetic energy. अब काइनेटिक एनर्जी हम लोग को दिया हुआ है टू मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, है ना। तो यहाँ से अब हम लोग टू मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब two into ten to the power, यहाँ पे वन पॉइंट सिक्स भी कर दो, two into ten million electron volt, तो ten into ten to the power six है ना, two into kinetic energy electron volt में आएगी ये तो, तो हम लोगों को इसको चेंज करना पड़ेगा किसमें, जूल में, तो into ten to the power minus nineteen और कॉट अल्फा बाई टू। अब अल्फा जो है वो एंगल इन्होंने पहले से दिया हुआ है कि जो स्कैटरिंग एंगल है वो ये अल्फा जो होता है यहाँ पे, है ना, ये अल्फा कौन सा एंगल होता है, ये स्कैटरिंग एंगल होता है। तो ये अल्फा का वैल्यू हम लोग को दिया हुआ है नाइन्टी डिग्री है, तो यहाँ पे हम लोग बोल देंगे कॉट ऑफ नाइन्टी बाई टू। तो यहाँ से जब मैं cot of ninety by two put करता हूँ और इसको जब मैं सॉल्व करता हूँ तो इम्पैक्ट पैरामीटर आ जाएगा हमारे पास one point one five into ten to the power minus fourteen metre. इसका मतलब क्या हुआ कि वो जो हमारा अल्फा पार्टिकल था वो उस पार्टिकल से बहुत ही पास से निकला है, है ना। क्योंकि अब देखो जो हमारा न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस की साइज लगभग लगभग ten to the power minus fifteen metre के ऑर्डर की होती है, है ना, रेडियस ऑफ न्यूक्लियस इतना होता है। तो वो जो इम्पैक्ट पैरामीटर आ रहा है हमारे पास इस क्वेश्चन में वो कितना आ रहा है, one point one five into ten to the power minus fourteen metre. तो ये एक फार्मूला है जो हम लोग याद रख सकते हैं इम्पैक्ट पैरामीटर का, जो कि किसके बराबर होता है, टू के क्यू वन, मतलब K Q one Q two by two kinetic energy, है ना, into cot of alpha by two, where alpha is angle of scattering. कितने एंगल से वो स्कैटर किया है वही एंगल है हमारा अल्फा, है ना। तो यहाँ से हम लोगों को ये बात पता चल गई। अब इसी के आगे अगर हम लोग बात करें तो थोड़ा सा बात अगर मैं बोर्स मॉडल पे करूं तो यहाँ पे बोर्स मॉडल पे हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे देखो सबसे पहले तो नील बोर ने ये बोला था कि जो हमारा पार्टिकल होता है, एक कोई भी एक न्यूक्लियस है, है ना, उसके अराउंड कोई भी सारे इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं कुछ सर्टेन ऑर्बिट्स में, किसी सर्टेन ऑर्बिट्स में ही इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं, और वो जो ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं उनका एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो N H upon two pi होना चाहिए, मतलब एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होना चाहिए। अगर हम लोगों को यहाँ पे बात करनी है तो एंगुलर मोमेंटम जो होगा वो एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होगा, है ना। तो उन्हीं उन्हीं मतलब जिसमें ये होता है, जिसमें angular momentum integral multiple of h upon two pi होता है, उसी उसी ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। वही सर्टेन स्टेबल ऑर्बिट्स होते हैं जहाँ पे इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, बाकी किसी भी ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। और क्या होता है कि अगर इलेक्ट्रॉन कुछ हायर एनर्जी स्टेट से, अगर हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट में आता है तो क्या होता है कि जो इन दोनों एनर्जी का एनर्जी डिफरेंस होता है उतनी एनर्जी का वो फोटोन एमिट कर देता है, इतनी एनर्जी डिफरेंस का वो एक फोटोन एमिट कर देता है, तो वो इतना।
अगर मान लो कि इसकी एनर्जी E2 थी और इसकी एनर्जी E1 थी, तो अगर इलेक्ट्रॉन सेकंड एक्साइटेड स्टेट से फर्स्ट स्टेट में आएगा, मतलब फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में आएगा, तब उस केस में जो एनर्जी रिलीज होगी एंड जो फोटोन की एनर्जी आएगी, वो फोटोन की एनर्जी कितनी हो जाएगी, फोटोन की एनर्जी हो जाएगी हमारी कुछ E2 minus E1, इतनी एनर्जी वाला फोटोन वो मतलब इतनी एनर्जी का फोटोन रिलीज हो जाएगा, है ना। तो ये सारी बातें किसने बताई थी, ये सारी बातें बताई थी नील बोर्स ने, है ना। और वहीं पे अब क्या होता है कि जो वेलोसिटी होती है, velocity of electron in particular orbit, वो किसके बराबर होती है, वो होती है two point one nine into ten to the power six Z upon N, है ना। जेड एटॉमिक नंबर है, एन जो है वो हमारा क्या है, नंबर ऑफ ऑर्बिट है, है ना। तो फर्स्ट ऑर्बिट के लिए एन की वैल्यू वन हो जाएगी, सेकंड के लिए एन की वैल्यू टू हो जाएगी। वहीं पे अगर तुमको रेडियस ऑफ ऑर्बिट निकालनी होगी तो वो कुछ ये आता है zero point five three N square by Z. तो ये रेडियस ऑफ ऑर्बिट आ जाएगा यहाँ से, है ना। और ये जो आएगी ये किस में आएगी, ये एंगस्ट्रॉम में आएगी, और स्पीड जो आएगी वो ऑब्वियसली मीटर पर सेकंड में आ जाएगी। वैसे ही अगर मुझे काइनेटिक एनर्जी की बात करनी है तो काइनेटिक एनर्जी हो जाती है हमारे पास thirteen point six Z square by N square electron volt. Potential energy की बात करोगे तो पोटेंशियल एनर्जी हो जाती है हमारे पास minus twenty seven point two Z square by N square electron volt. तो यहाँ से हम लोगों को ये भी दिख रहा है कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है, है ना, वो क्या होती है, half negative half of potential energy, या फिर तुम लोग ये बोल सकते हो कि potential energy is negative twice of kinetic energy, minus two into kinetic energy. और अगर मुझे टोटल एनर्जी निकालनी होगी तो total energy is equal to क्या हो जाएगा, potential energy plus kinetic energy, वो किसके बराबर आ जाएगा, वो आ जाएगा हमारा minus thirteen point six into Z square by N square electron volt, है ना। तो यहाँ पे टोटल एनर्जी जो आ रही है हमारे पास, वो टोटल एनर्जी जो होगी वो क्या होगी, माइनस ऑफ काइनेटिक एनर्जी, है ना। तो ये हम लोग को थोड़े से ये जो रिलेशन है ये अपने को पता होना चाहिए कि potential energy is minus two into kinetic energy, kinetic energy is negative of total energy, या फिर total energy is negative of kinetic energy. तो ये रिलेशन हम लोग को थोड़े से पता होने चाहिए, और ये सारी बातें भी अगर पता होंगी तो अच्छी बात है कि वेलोसिटी जो होती है वो two point one nine into ten to power six Z by N metre per second होता है, रेडियस जो होता है वो zero point five three N square by Z angstrom होता है, और काइनेटिक एनर्जी जो होगी वो thirteen point six Z square by N square electron volt में ही होगा ऑब्वियसली है, है ना। तो यही है। अब ऐसे हम लोग काइनेटिक एनर्जी निकाल सकते हैं। टोटल एनर्जी जो आएगी, टोटल एनर्जी वो minus thirteen point six Z square by N square. अगर हाइड्रोजन एटम होगा तो हाइड्रोजन एटम होगा तो अगर हम लोग देख रहे हैं तो जेड का वैल्यू वन हो जाएगा। तो किसी भी ऑर्बिट के लिए अगर एनर्जी की बात करोगे तो वो फर्स्ट ऑर्बिट के लिए एनर्जी कितनी हो जाएगी, फर्स्ट ऑर्बिट के लिए टोटल एनर्जी हो जाएगी minus thirteen point six by one, तो minus thirteen point six electron volt आ जाएगी। सेकंड ऑर्बिट के लिए बात करेंगे तो minus thirteen point six by two square, तो वो Minus thirteen point six by four आ जाएगी, थ्री पॉइंट फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ जाएगी। थर्ड ऑर्बिट के लिए बात करोगे तो minus thirteen point six by nine हो जाएगा, तो वो वहां से हमको थर्ड ऑर्बिट की एनर्जी मिल जाएगी। और जब फोटोन थर्ड से सेकंड में आ जाएगा तो थर्ड ऑर्बिट की एनर्जी माइनस सेकंड ऑर्बिट की एनर्जी, मतलब इलेक्ट्रॉन थर्ड ऑर्बिट की एनर्जी माइनस सेकंड और ऑर्बिट की एनर्जी, उतने अगर इलेक्ट्रॉन थर्ड से सेकंड में आ रहा है तो उतनी एनर्जी डिफरेंस का वो एक फोटोन एमिट कर देगा। तो ये सारी बातें बोर्स मॉडल में समझाई गई थी और बोर्स मॉडल हमारे JEE main point of view से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो अब हम लोग एक और क्वेश्चन करते हैं, यहीं पे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि एक पार्टिकल ऑफ मास एम है, तो सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा है, जो कि पोटेंशियल एनर्जी दी हुई है अपने को। पोटेंशियल एनर्जी है हमारे पास कुछ F into R, where F is a positive constant and R is the distance from the origin. Its energies are calculated using the Bohr model. Bohr model use करके हम लोग उसका एनर्जी कैलकुलेट कर रहे हैं। बोर मॉडल यहाँ पे बोल दिया, इसका मतलब हम लोग को ये पता है कि हम लोग यहाँ पे क्या यूज करेंगे, कहीं ना कहीं तो यूज करने ही वाले हैं एन एच अपॉन टू पाई को, है ना। तो its energies are calculated using Bohr model. If the radius of the particle orbit is denoted by r, particles orbit is denoted by r, and speed and energy are denoted by v and e respectively. Then for the nth orbit h is the Planck's constant. तो यहाँ पे हम लोगों को ये निकालना है कि इस ऑर्बिट की, मतलब यहाँ पे पर्टिकुलर ऑर्बिट में हम लोगों को ये बताना है कि टोटल एनर्जी कितनी होगी, है ना। किसी भी पर्टिकुलर ऑर्बिट में तो हम लोगों को टोटल एनर्जी क्या होगी ये निकालना होगा इस क्वेश्चन में। तो अब हम लोग टोटल एनर्जी ये बता सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोगों को ये पता है, तो फोर्स जो होता है, है ना, you potential energy दी हुई है, तो फोर्स जो होगा वो क्या हो जाएगा, minus d U by d R. तो यहाँ से हम लोग क्या बोल देंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो फोर्स आ जाएगा हमारे पास, जो कि किसके बराबर आ जाएगा, माइनस एफ के बराबर आ जाएगा। अब क्या हो रहा होगा कि कोई भी इलेक्ट्रॉन जो है वो किसी पर्टिकुलर ऑर्बिट में घूम रहा होगा, पर्टिकुलर ऑर्बिट में घूम रहा होगा, तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे एक फोर्स लग रहा होगा जो कि किसके बराबर लग रहा होगा, M V square by R के बराबर लग रहा होगा, है ना। फोर्स जो लग रहा होगा वो M V square by R के बराबर लग रहा होगा। और ये हम लोग यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि ये वाली इक्वेशन भी वैलिड होगी, जो कि क्या होगी, M V R is equal to N H upon two pi. तो एक तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि जो फोर्स लग रहा है एफ वो किसके बराबर होगा, M V square by R. तो यहाँ से रेडियस आ जाएगा हमारे पास, जो कि किसके बराबर आ रहा है, M V square by F. Force तो पता ही है हम लोगों को, माइनस माइनस साइन क्या बता रहा है कि वो जो फोर्स है वो टूवर्ड्स न्यूक्लियस लग रहा है। तो अब मैं यहाँ पे पुट कर देता हूँ, एम वी इंटू आर का वैल्यू जो होगा वो क्या हो जाएगा, M V square by F is equal to, यहाँ से हमारे पास N H upon two pi, N H upon two pi आ जाएगा ये, है ना, N H upon two pi. इस N H H upon two pi को हम लोग एच बार भी लिख सकते हैं, तो इसको हम लोग ऐसे लिख देते हैं एन इंटू एच बार, है ना, एन इंटू एच बार। ये हमारा एच एच बार का मतलब क्या होता है, एच बार का मतलब होता है एच अपॉन टू पाई। तो यहाँ से हमारे पास वेलोसिटी आ जाएगी, जो कि वेलोसिटी किसके बराबर आ रही है, वो आ रही है हमारे पास N into H bar F upon M square into मतलब सॉरी पावर वन बाई थ्री।
और वहीं पे अगर मुझे रेडियस निकालना होगा, अगर वहीं पे मुझे रेडियस निकालना होगा तो रेडियस निकालने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से हमारे पास ये पता है कि रेडियस जो होता है, रेडियस इज इक्वल टू क्या होता है, अगर हम लोग ये देखें तो M V R is equal to N H upon two pi है, है ना, या फिर एन इंटू एच बार कर दो, एन इंटू एच बार, तो आर जो होगा वो क्या हो जाएगा, N into H bar upon M V. अब मुझे वेलोसिटी का वैल्यू यहाँ से पुट कर देता हूँ मैं, तो वो क्या आ रहा है, N into H bar upon M into velocity. Velocity क्या था, N H bar F upon M square into power, मतलब सॉरी पावर वन बाई थ्री। तो यहाँ से जब हम लोग देख रहे हैं तो हमको रेडियस का वैल्यू भी मिल जाएगा, यहाँ से हम लोगों को रेडियस का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। अब अगर मुझे काइनेटिक एनर्जी निकालनी होगी तो देखो काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए हम लोग को ये तो पता है काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाती है, हाफ एम वी स्क्वायर। तो kinetic energy half M V square, तो हम लोग यहाँ पे पुट कर देते हैं, तो half M into V square, V square जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, एन एच बार एफ, ये एन है, N into H bar F upon M square power two by three, है ना, इसी का we square कर दिया हम लोगों ने तो पावर टू बाई थ्री आ गया। तो यहाँ से जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू आ गई मेरे पास, वो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू आ रही है हमारे पास M into N H bar F power two by three upon two to the power one by three, है ना। ये एम स्क्वायर तो फोर बाई थ्री, ये एम नहीं आएगा यहाँ पे, है ना, तो two M to the power one by three. वैसे ही अगर हम लोगों को काइनेटिक एनर्जी का सॉल्व करना होगा तो काइनेटिक एनर्जी मतलब सॉरी पोटेंशियल एनर्जी की बात करनी होगी, तो पोटेंशियल एनर्जी तो हम लोगों को क्वेश्चन में ही दिया हुआ था, एफ इंटू आर हो जाएगी पोटेंशियल एनर्जी, तो एफ इंटू आर कर दो तो पोटेंशियल एनर्जी जो आएगी हमारे पास, पोटेंशियल एनर्जी तो एफ इंटू आर, आर जो आ रहा है यहाँ से अगर हम लोग इसको थोड़ा सा सॉल्व करें तो ये वन बाई थ्री तो टू बाई थ्री, और ये जो आएगा ये one minus two by three तो ये वन बाई थ्री, तो हमारे पास ये आ रहा है कुछ N H bar upon M to the power one by three into N to the power one by three H to the power मतलब H bar to the power one by three और F to the power one by three. और इसको फाइनली हम लोग आर को, रेडियस को क्या लिख सकते हैं, ये जो रेडियस आएगा मेरे पास वो रेडियस आ जाएगा कुछ N to the power two by three H to the power two by three upon M to the power one by three F to the power one by three, है ना। तो ये हमारे पास रेडियस हो गया। तो अब एफ इंटू आर कर दो, तो एफ इंटू आर जब हम लोग कर रहे हैं तो हमारे पास जो पावर आ रही है, है ना, मतलब सॉरी पोटेंशियल एनर्जी आ रही है, तो एफ इंटू आर कर रहे हैं हम लोग, तो एफ इंटू आर करने पे हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी कितनी आ रही है, एफ इंटू आर करने पे पोटेंशियल एनर्जी आ रही है हमारे पास F into N H bar, ये एच बार है, N H bar upon M F, है ना, इसको स्क्वायर कर दो और यहाँ पे हम लोग बाहर लिख देते हैं वन अपॉन थ्री।
तो फाइनली हमारे पास ये आ जाएगा और इसको अंदर ले लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा और ऊपर स्क्वायर आ जाएगा। तो हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी आ रही है हमारे पास कुछ N H bar F power one by three, यहाँ पे square upon M power one by three कर दो, है ना। तो ये आ रही है हमारे पास टोटल पोटेंशियल एनर्जी। तो अगर मान लो कि मुझे टोटल एनर्जी निकालनी होगी तो टोटल एनर्जी जो होगी वो कितनी हो जाएगी, kinetic energy plus potential energy, जो कि हम लोग यहाँ पे इन दोनों को ऐड कर देंगे। तो फाइनली जो हमारे पास रिजल्ट आ रहा होगा वो रिजल्ट हो जाएगा three by two N square H bar square F square by M power one by three. तो अगर इस क्वेश्चन में देखें तो हम लोगों ने पूरा बोर मॉडल यूज़ कर लिया है, जिसमें क्या था कि हम लोगों ने यहाँ पे एक बहुत ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट, बोर मॉडल जहाँ पे भी आ जाएगा तो वहाँ पे हम लोग को एक बात ध्यान रखनी है कि हम लोगों को ये हम लोग को मतलब क्वांटाइजेशन ऑफ मोमेंटम वाला फॉर्मूला हमेशा यूज करना होगा, जो कि क्या होगा, M V R is equal to N H upon two pi. यहाँ पे हर एक स्टेबल और मतलब जो भी ऑर्बिट होगा तो उसका जो मोमेंटम होगा, है ना, एंगुलर मोमेंटम, वो क्या होगा, एच अपॉन टू पाई के इंटीग्रल मल्टीपल ही होगा, उन्हीं में हमारे इलेक्ट्रॉन रिसाइड करेंगे, बाकी किसी भी ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन रिसाइड नहीं करेगा। अब हम लोग आ जाते हैं एक्सरे वाले पार्ट पे। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो ये दिया हुआ है कि the wavelength of K alpha and K beta lines are 20 picometre and 15 picometre respectively. तो हम लोग को ये बताना है कि एल अल्फा एक्सरे लाइन की वेवलेंथ कितनी होगी, है ना। तो हम लोग को ये बताना है कि एल अल्फा एक्सरे लाइन की वेवलेंथ कितनी होगी। और यहाँ पे ये भी बोला है कि if the K alpha if the K alpha radiation of technetium has a wavelength of 0.7 angstrom, find the wavelength of K alpha line of calcium, है ना। तो यहाँ पे अपने को कैल्शियम के बारे में बात करनी है। और क्या बोल रहा है कि if the wavelength of K alpha is equal to 1.54 angstrom for copper, then find Z of the substance if lambda K L K alpha is equal to 0.71 angstrom for the material. अब देखो के अल्फा के बीटा ये सारी लाइंस क्या होती हैं कि अगर मान लो हमारे पास ये एन इक्वल टू वन है, एन इक्वल टू टू है, एन इक्वल टू थ्री है, फोर है, ये n equal to one, n equal to two, n equal to three, n equal to four. तो अगर मान लो कहीं से भी किसी भी हायर एनर्जी स्टेट से फर्स्ट एनर्जी स्टेट में अगर ट्रांजिशन होता है तो वो हमारा के लाइन होता है। और जब सेकंड से फर्स्ट में ट्रांजिशन होगा तो ये वाली जो वेव होगी ये हमारी के अल्फा होगी। थर्ड से फर्स्ट में अगर ट्रांजिशन हो रहा है तो ये वाली जो होगी ये हमारी के बीटा हो जाएगी, ठीक है। वैसे ही फोर्थ से फर्स्ट में जब हो रहा होगा तो वो के गामा हो जाएगा। अब अगर मान लो सेकंड में ट्रांजिशन हो रहा है कहीं से भी हायर से, तो ये ये जो ट्रांजिशन हो रहा होगा थ्री से टू में हो रहा होगा तो ये वाली वेव जो होगी ये वाली वेव हो जाएगी हमारी एल अल्फा। फोर से टू में अगर ट्रांजिशन हो रहा होगा, फोर से टू वाले ट्रांजिशन को हम लोग क्या बोल देंगे, ये हो जाएगा हमारा कुछ एल बीटा।
है ना, ये हो जाएगा हमारा एल बीटा। तो इसको हम लोग ऐसे बोल सकते हैं, है ना। तो यहाँ से एल अल्फा एल बीटा फाइव से टू में हो जाएगा तो वो एल गामा हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से अब अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले तो हम लोग एनर्जी निकाल लेते हैं। तो एनर्जी के अल्फा, तो यहाँ पे सबसे पहले के अल्फा की एनर्जी अगर हम लोग बात करेंगे तो के अल्फा की एनर्जी क्या होगी, सेकंड अगर हम लोग इनकी एनर्जी भी लिख दें तो ये ई वन बोल दो, इसको ई टू बोल दो, ये ई थ्री हो जाएगा और ये ई फोर हो जाएगा। तो के अल्फा की जो एनर्जी होगी वो एनर्जी किसके बराबर होगी, वो हो जाएगी कुछ E two minus E one के बराबर हो जाएगी। वैसे ही एनर्जी के बीटा की बात कर रहे हैं, अब देखो ये एनर्जी को हम लोग एच सी बाई लैम्डा लिख सकते हैं, एच सी बाई लैम्डा, तो एच सी बाई लैम्डा है ना, लैम्डा अल्फा, जो अल्फा की बात कर रहे हो के अल्फा लाइन की, के अल्फा के लिए, तो उसके लिए क्या हो जाएगा, है ना, लैम्डा के अल्फा। तो यहाँ पे अगर हम लोग लिखें इसको लैम्डा के अल्फा, तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, एच सी तो बारह हज़ार चार सौ एंगस्ट्रॉम है, तो ये ट्वेंटी पिकोमीटर है, तो इसका मतलब जीरो पॉइंट टू एंगस्ट्रॉम, मतलब जीरो पॉइंट टू हाँ एंगस्ट्रॉम। तो यहाँ से हमारे पास जो एनर्जी होगी वो कुछ इतनी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी आ जाएगी, बहुत ही ज़्यादा एनर्जी आ रही है। वैसे ही हमारी जो एनर्जी होगी कुछ एनर्जी के बीटा, के बीटा की जो एनर्जी होगी वो एनर्जी कितनी हो जाएगी, के बीटा, देखो बीटा जो है वो क्या हो रहा है, थ्री से वन में ट्रांजिशन, तो वो हो जाएगा हमारा कुछ E three minus E one, जो कि आ रहा है हमारा बारह हज़ार चार सौ upon zero point one five angstrom. तो ये हो जाएगी हमारी के बीटा की एनर्जी। अब अगर तुमको यहाँ पे सबसे पहले एल अल्फा का निकालना है, एल अल्फा की जो एनर्जी होगी ई एल अल्फा, तो एल अल्फा क्या हो जाएगा, अगर यहाँ से देख रहे हैं तो एल अल्फा वाला जो होगा वो क्या होगा, थ्री से टू का ट्रांजिशन को एल अल्फा बोल रहे हैं, तो वो आ जाएगा हमारे पास E three minus E two, L alpha हो जाएगा। तो अगर हम लोग यहाँ पे इन दोनों इक्वेशन को ऑब्जर्व करें तो E three minus E two निकालना है, तो अगर ये फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकंड इक्वेशन है, तो E three minus E two जो हो जाएगा उसको हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन, या फिर इसको फर्स्ट ले लो, इसको सेकंड ले लेते हैं, ये फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकंड है, तो ये हम लोग क्या बोल सकते हैं, सेकंड माइनस वन कर दो, टू माइनस वन कर दोगे तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, H C by lambda K alpha will be, K alpha नहीं sorry, L alpha will be equal to E two minus E one, जो कि ये कितना आ रहा है, दिस माइनस दिस आ रहा है, तो वो हो जाएगा हमारा कुछ बारह हज़ार चार सौ upon zero point one five minus बारह हज़ार चार सौ अपॉन जीरो पॉइंट टू जीरो, ठीक है। तो ये एच सी का वैल्यू भी बारह हज़ार चार सौ ही पुट कर दोगे तुम लोग, तो यहाँ से one upon lambda L alpha जो आ जाएगा वो one by fifteen minus one by twenty, ये जो आंसर आएगा ये पिकोमीटर में आएगा ऑब्वियसली। जब हम लोग इसको सॉल्व कर रहे हैं तो लैम्डा ऑफ एल अल्फा जो आ रहा है वो हमारा कुछ सिक्सटी पिकोमीटर आ जाएगा। तो ये हमारा फर्स्ट वाला ये वाला पार्ट तो सॉल्व हो गया, find the wavelength of L alpha X rays, ये वाला पार्ट तो सॉल्व हो गया। अब इसी में हमको ये बोल रहे हैं, अब इसके ए पार्ट में हम लोग को ये निकालना है, if the K alpha radiation of technetium जिसका जेड है 43 has a wavelength of 0.7 angstrom, find the wavelength of K alpha line of Cu।
है ना। तो अब हम लोगों को यहाँ पे क्या पता होता है कि एक मोजलेज लॉ होता है। मोजलेज लॉ क्या बोलता है कि under root mu is equal to A into Z minus B. अब ये जो बी होता है ये तो शील्डिंग कांस्टेंट है और ए भी हमारा मोजले का एक कांस्टेंट है। तो म्यू को हम लोग क्या लिख सकते हैं, म्यू को हम लोग लिख सकते हैं सी अपॉन लैम्डा, क्योंकि v is equal to F lambda होता है, म्यू जो है वो फ्रीक्वेंसी है। तो यहाँ पे हम लोग को z का वैल्यू दिया हुआ है 43, और के अल्फा लाइन के लिए अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो शील्डिंग का जो मतलब ये शील्डिंग कांस्टेंट जो होगा बी वो 1 हो जाएगा, हम लोगों ने ऐसे लिख दिया। और ये लैम्डा हम लोगों को दिया हुआ था जो कि 0.7 था, तो यहाँ से हमारे पास एक इक्वेशन तो ये आ गई इंटू 42। वैसे ही अगर हम लोगों को कॉपर की बात करनी है तो कॉपर के लिए हम लोग वेवलेंथ मान लेते हैं कि चलो कुछ लैम्डा होगा, ए का वैल्यू तो सेम ही है और इसका जो हमारे पास एटॉमिक नंबर होता है कॉपर का, है ना, वो हो जाएगा 29। तो यहाँ से हम लोग क्या लिख देंगे 29 माइनस 1। तो हमारे पास फाइनली जो आ रहा है ये हमारी इक्वेशन 1 हो गई, ये इक्वेशन 2 हो गई। अब इन दोनों इक्वेशंस को जब हम लोग डिवाइड करते हैं तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ रहा है मेरे पास under root lambda upon 0.7 is equal to 42 by 28, है ना, 42 बाई 28 आ रहा है। तो लैम्डा अपॉन 0.7 ये आ रहा है हमारे पास 6 बाई 4, तो 3 बाई 2 का होल स्क्वायर कर दो इसको, तो यहाँ से हमारे पास 9 बाई 4 इंटू सेवन, तो लैम्डा के अल्फा किसके लिए, कॉपर के लिए जो आएगा हमारे पास फाइनली जो रिजल्ट आएगा वो lambda K alpha for copper जो आ जाएगा वो आ रहा है हमारे पास 9 बाई 4 इंटू 0.7। तो यहाँ से हमारे पास जो फाइनली रिजल्ट जो आ रहा है वो हो जाएगा लैम्डा के अल्फा जो आएगा वो 1.58 आ जाएगा। Lambda K alpha of copper is 1.58 angstrom. तो हमारे पास ये इसका रिजल्ट हो जाएगा, है ना। तो ये सेकंड पार्ट मतलब ये जो पार्ट था इसका ए पार्ट ये सॉल्व हो चुका है। अब हम लोग को बी पार्ट सॉल्व करना है जिसमें ये बोल रहे हैं कि lambda K alpha is equal to 1.54 angstrom for copper, then find Z of the substance if the lambda K alpha is 0.71 angstrom for the material. तो इसमें भी वही बात हो गई, यहाँ पे भी वही चीज करनी है अपने को बी पार्ट में कि हम लोग को मोजलेज लॉज ही लगाना है। मोजलेज लॉज क्या बोलता है, under root mu is equal to A into Z minus B. अब यहाँ पे हम लोगों को ये बोल दिया है कि ये तो पता ही नहीं है कि कौन सा होगा, है ना। तो यहाँ पे हम लोगों को ये नहीं पता है कि उसका z कितना होगा, z कितना होगा ये पता नहीं है हम लोगों को। तो हम लोग यहाँ पे क्या लगा सकते हैं कि lambda K alpha of copper, lambda K alpha of copper upon lambda K alpha of कुछ अननोन मटेरियल, अननोन मटेरियल वो जो आएगा वो इज इक्वल टू, उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, वो हो जाएगा हमारा Z of unknown माइनस वन का होल स्क्वायर अपॉन, यहाँ से अगर हम लोग देख रहे हैं तो वो कितना हो जाएगा 29 माइनस वन का होल स्क्वायर। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे कॉपर का जो जेड होता है वो तो 29 होता है। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, lambda K alpha of copper दिया हुआ है हमको 1.54 और lambda K alpha of unknown material भी अगर देखें तो lambda K alpha of unknown material भी 0.71 दिया हुआ है। तो यहाँ से पुट कर देते हैं 1.54 upon 0.71 is equal to Z minus one upon twenty eight का होल स्क्वायर। और जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो z अननोन जो आ जाएगा, है ना, z is equal to forty three आ जाएगा। तो ये लगभग लगभग वही आ जाएगा। तो हम लोगों ने इसको दोनों तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर हमको z निकालना होगा तो हम लोग तब भी z भी निकाल सकते हैं, और अगर हमको लैम्डा निकालना होगा तो हम लोग लैम्डा भी निकाल सकते हैं। किससे, मोजलेस लॉ से। मोजलेस लॉ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ है, ठीक है। तो ये हमारा ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। अब हम लोग Modern Physics के लास्ट पार्ट पे आ जाते हैं जो कि है न्यूक्लियर फिजिक्स। अब न्यूक्लियर फिजिक्स में यहाँ पे क्या है कि न्यूक्लियस के बारे में बात करते हैं कि कितनी एनर्जी रिलीज होती है, फिजन फ्यूजन, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं हम लोग। Alpha decay, beta decay, gamma decay. Beta decay में दो टाइप का डीके होता है, beta minus decay, beta plus decay. तो ये सारी डीके की हम लोग बात करते हैं। तो अभी उससे पहले एक क्वेश्चन देख लेते हैं। क्या बोल रहे हैं कि क्लोरीन के दो आइसोटोप हैं जिसका मास नंबर है एक थर्टी फाइव यू, एक थर्टी सेवन यू, और इनका रिलेटिव एब्यूंडेंस है सेवेंटी फाइव परसेंट और ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो हम लोगों को एवरेज एटॉमिक मास निकालना है। तो हम लोग क्या करते हैं कि मास के बेसिस पे हम लोग एवरेज एटॉमिक, मतलब उनके परसेंटेज एब्यूंडेंस के बेसिस पे हम लोग उनका एवरेज एटॉमिक मास निकाल सकते हैं। तो अगर हम लोग को एवरेज एटॉमिक मास निकालना होगा तो देखो यहाँ पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि एवरेज एटॉमिक मास जो आएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, वो हो जाएगा thirty five into zero point seven five plus thirty seven into zero point two five upon, यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, या तो वन से डिवाइड कर दो तो ये हमको टोटल उसका एवरेज एटॉमिक मास मिल जाएगा, जो कि इस केस में वो कितना आ रहा होगा वो आ जाएगा, अगर हम लोग सॉल्व करके सॉल्व करेंगे तो वो आ जाएगा हमारा कुछ thirty five point five U के बराबर आ जाएगा, है ना। तो क्लोरीन के दो आइसोटोप है थर्टी फाइव यू और एक थर्टी सेवन यू, तो इसको हम लोग यहाँ से ऐसे निकाल सकते हैं। अब वहीं पे हम लोग दूसरे क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो दूसरे क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं कि यूरेनियम 238 का मास यह है, हीलियम का इतना है, थोरियम का इतना है, हाइड्रोजन का इतना है, और यहाँ पे एक पी ए का जो हम लोग यूज कर रहे हैं प्रोक्टेटिनियम, जो कि Z is equal to ninety one दिया हुआ है, है ना। तो इसका हम लोग मास इतना दिया हुआ है। तो हम लोग को ये बताना है कि calculate the energy release during, ये हमको अल्फा डीके की बात करनी है जो कि यू टू थर्टी एट में एनर्जी जो रिलीज हो रही होगी। तो अगर हम लोग ए पार्ट की बात करें तो यू टू थर्टी एट जो होगा अल्फा डीके की अगर मैं देख रहा हूँ तो अल्फा डीके में क्या हो रहा होगा, क्या बन जाएगा यहाँ पे, थोरियम बन जाएगा जो कि 234, और अल्फा डीके तो अगर अल्फा में बात करेंगे तो हीलियम रिलीज हो जाएगा, तो ये 230। यहाँ पे देखो एक बात ध्यान रखनी है हमको कि जो न्यूक्लियॉन्स होंगे, total number of nucleons LHS और आरएचएस में वो दोनों बराबर ही होंगे। तो यहाँ से हमारे पास ये यूरेनियम 232 92 है तो ये 92 हो जाएगा और यहाँ पे ये 90 आ जाएगा, थोरियम 90 है ये, है ना, तो ये बराबर ही होंगे। अब अगर क्यू वैल्यू निकालनी होगी हम लोगों को तो क्यू वैल्यू निकालने के लिए हम लोग क्या कर देते हैं, मास डिफेक्ट निकालेंगे। अब मास डिफेक्ट क्या होता है कि यहाँ पे जब भी ये कोई भी न्यूक्लियर रिएक्शन होती है तो बेसिकली होता क्या है कि अगर कोई स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, तो रिएक्टेंट का मास जो आएगा वो ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू प्रोडक्ट्स। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि जब क्या होता है कि जब एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो रिएक्टेंट का जो कुछ मास होता है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो एनर्जी रिलीज हो गई, तो इसीलिए तो वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। यहाँ पे आइंस्टीन की एनर्जी मतलब एनर्जी मास एनर्जी इक्विवेलेंस वाला रिलेशन काम आता है, जो कि क्या होता है, E is equal to delta M into C square, वो वाला इक्वेशन हम लोग यूज करते हैं। तो अब यहाँ पे हमारे पास यूरेनियम था, तो अब अगर हम लोग देख रहे हैं तो क्या बोल जाएगा, mass of uranium minus mass of thorium minus mass of helium, है ना, mass of nucleus of helium into C square. ये है हमारा मास डिफेक्ट। तो अगर हम लोग को मास ऑफ यूरेनियम दिया हुआ है, सारी क्वांटिटी दी हुई है हम लोगों को, तो वो कितना हो जाएगा 238.05079 माइनस मास ऑफ थोरियम अगर हम लोग देख रहे हैं तो 234 minus 0.4363 minus mass of helium, जो कि कितना हो जाएगा 4.00260 इंटू सी स्क्वायर। ठीक है, तो अब देखो ये जो मास लिया था हम लोगों ने, ये मास कितने किस में लिया था, यू में लिया था, यू इंटू सी स्क्वायर हो गया। तो अब एक बात ध्यान रखनी है हम लोगों को यहाँ पे कि जब भी हम लोग u इंटू सी स्क्वायर की बात करते हैं तो u इंटू सी स्क्वायर जो होता है वो कितना होता है, वो होता है हमारा कुछ 931.5 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। U ये जो होता है ये हमारा 931.5 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। तो यहाँ से जब हम लोग देख रहे हैं तो ये आ रहा है हमारे पास कुछ 0.00456, इसको अगर हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे तो इतना आ रहा है into 931.5 million electron volt. तो जो एनर्जी रिलीज हो रही है हमारी टोटल क्यू वैल्यू इस रिएक्शन की आ रही है वो कितनी आ रही है, 4.25 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये जो अगर हम लोग देख रहे हैं तो यूरेनियम का जो अल्फा डीके हो रहा है तो उस केस में जब एनर्जी रिलीज होगी एक, एक सिंगल यूरेनियम से वो कितनी होगी, 4.25 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब देखो बी पार्ट में क्या बोल रहे हैं कि show that uranium 238 can not spontaneously emit a proton. तो यूरेनियम 238, तो यूरेनियम 238 अगर देख रहे हैं तो यूरेनियम 238 तो ये एक प्रोटॉन अगर एमिट करेगा तो प्रोटॉन का तो हमारे पास ये है हाइड्रोजन 1 प्लस न्यूक्लियॉन्स को बैलेंस करना है तो 237 और ये 91, तो ये हो जाएगा हमारे पास पीए जो अभी हम लोगों को दिया हुआ है सिंबल में, तो यहाँ पे ये हो गया। अब यहाँ पे अगर हम लोग इस रिएक्शन की क्यू वैल्यू निकालें तो अगर कोई भी वैल्यू क्यू वैल्यू अगर पॉजिटिव आ जाएगी है ना, तो इसका मतलब वो रिएक्शन एक्सोथर्मिक है।
और अगर रिएक्शन एक्सोथर्मिक है तो इसका मतलब क्या हो रहा होगा कि वो पॉसिबल हो जाएगी, और अगर रिएक्शन एक्सोथर्मिक नहीं है तो इसका मतलब वो पॉसिबल नहीं होगा। तो अब अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो हमारे पास क्या है, तो इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, mass of nucleus of uranium minus mass of nucleus of palladium minus mass of proton into C square, यही होगी हमारी क्यू वैल्यू। तो जब हम लोग इसको देख रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं, तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ रहा है हमारे पास कुछ two thirty eight point zero five zero seven nine minus two thirty eight point zero five nine zero four into C square. हम लोगों ने mass of P A minus mass of hydrogen ये दोनों को ऐड कर दिया है तो वो इतना ही आ रहा है। तो ये लगभग लगभग अगर हम लोग देख रहे हैं तो ये क्या आ रहा है, ये यहाँ पे देखो ये वाली क्वांटिटी ज़्यादा है तो यहाँ पे जो एनर्जी आ रही है वो क्यू वैल्यू नेगेटिव आ रही है। तो अगर कोई भी क्यू वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो क्या होगा, स्पॉन्टेनियसली तो वो डीके नहीं हो सकता, स्पॉन्टेनियसली तो वो प्रोटॉन को एमिट नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि अगर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन करवानी है तो ऑब्वियसली क्या होनी चाहिए, वो रिएक्शन तो एक्सोथर्मिक होनी चाहिए। यहाँ पे वो रिएक्शन एक्सोथर्मिक नहीं आ रही है तो इसका मतलब पॉसिबल नहीं है। तो अब इस क्वेश्चन में हमारे पास ये है कि जो सोडियम है वो नियॉन में एक बीटा डीके से नियॉन में पहुंच गया और उसमें एक पॉजिट्रॉन भी एमिट हुआ है। हम लोग को मास ऑफ सोडियम और मास ऑफ नियॉन दिया हुआ है, तो हम लोग को ये निकालना है कि find the minimum and maximum kinetic energy that beta particle can have, beta plus particle can have. तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, क्यू वैल्यू निकाल लेते हैं रिएक्शन की। तो वो जो क्यू वैल्यू होगी वो क्या होगी, N A minus mass of neon minus mass of electron into C square. तो अब ये हम लोगों को दिया हुआ है जो कि कितना आ रहा है, twenty two point nine nine four five minus twenty two point nine eight nine eight minus mass of electron into U into C square, ठीक है, या फिर इंटू सी स्क्वायर कर दो, ये यू में ही दिया हुआ है ऑब्वियसली। तो हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, ये आ जाएगा हमारे पास point zero zero four seven U into C square minus zero point five one electron volt. तो अगर mass of electron into C square करते हैं ना हम लोग तो वो zero point five one electron volt आता है, और ये you into C square इसका वैल्यू तो हम लोग को पता ही है nine thirty one point five होगा, जो कि किसके बराबर हो जाएगा point zero zero four seven into nine thirty one point five million electron volt. ये बेसिकली ये भी मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आता है। तो जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो minus zero point five one million electron volt, तो यहाँ से हमारे पास ये कितना आ जाएगा, three point eight six million electron volt आ गया, ठीक है। तो ये हमारे पास इस टोटल क्यू वैल्यू आ गई। अब यहाँ से अगर हम लोग देख रहे हैं तो हमारे पास क्या होगा कि जो क्यू वैल्यू होगी वो क्यू वैल्यू किस किस की होगी, वो होगी बीटा प्लस पार्टिकल की प्लस जो हमारा एंटी न्यूट्रिनो निकला है वो क्यू वैल्यू के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है वो तो इसके कंपैरिजन में बहुत ही कम होगा। तो इसका मतलब क्या हो रहा होगा, इसका मतलब ये हो रहा होगा कि मैक्सिमम एनर्जी जो होगी पूरी की पूरी, लगभग पूरी की पूरी एनर्जी वो किसके पास होगी, वो इलेक्ट्रॉन के पास होगी या फिर ये हमारे इस न्यूट्रिनो के पास होगी, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी क्यू वैल्यू। तो अब देखो जो बीटा प्लस पार्टिकल के पास जो एनर्जी होगी, इलेक्ट्रॉन नहीं पॉजिट्रॉन, तो बीटा प्लस पार्टिकल के पास अब क्या है कि हमारे पास बीटा प्लस प्लस न्यूट्रिनो की जो एनर्जी है वो 3.86 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इन दोनों की मिला के एनर्जी 3.86 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो सकती है। तो अब यहाँ पे क्या हो सकता है कि जो बीटा, या तो इसकी पॉजिटिव, मतलब ये जो हमारा न्यूट्रिनो था, या तो इसकी एनर्जी जीरो हो जाए तो बीटा प्लस की एनर्जी कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी हमारे पास 3.86 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये जो हो जाएगा इस केस में क्या हो जाएगा, ये मैक्सिमम एनर्जी आ जाएगी पॉजिट्रॉन की, बीटा प्लस पार्टिकल की। और मिनिमम एनर्जी कब आएगी बीटा प्लस पार्टिकल की, जब ये हमारा जो पॉजिट्रॉन की, मतलब ये जो हमारा न्यूट्रिनो था इसकी एनर्जी कितनी हो जाए, पूरी की पूरी 3.86 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसी को मिल जाए, तो बीटा प्लस पार्टिकल की एनर्जी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तब उस केस में हमारी एनर्जी जो होगी वो क्या हो जाएगी, मिनिमम हो जाएगी। वहीं पे अब अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो हम लोग दूसरे क्वेश्चन पे पहुंच जाएंगे, थर्ड क्वेश्चन में। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं कि if the radioactive sample event emit n beta particle in three second, it emit 0.75 n beta particle in next three second, what is mean life of the sample. तो अब यहाँ से क्या हो रहा है कि जो हमारा एक पार्टिकल था ए, उसका ए से बी में चला गया, जिसका हम लोगों को डीके कांस्टेंट लैम्डा दिया हुआ है, ठीक है। तो उसने बोला कि एन बीटा पार्टिकल्स जो है वो थ्री सेकेंड में उसने एमिट कर दिए, n beta particles in three second. तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास जो एमिट किए हैं वो कितने हैं, एन बीटा पार्टिकल्स हैं। तो जो हमारे रिमेनिंग पार्टिकल्स होते हैं ना, रिमेनिंग न्यूक्लियाई होते हैं, वो तो क्या होता है, n is equal to N naught e to the power minus lambda t. ये तो एन जो होता है ये क्या होता है, रिमेनिंग न्यूक्लियाई होता है। तो एमिटेड न्यूक्लियाई जो होंगे वो कितने हैं, वो है हमारे कुछ एन। तो n is equal to N naught, तो दिस माइनस दिस, मतलब एमिटेड जो होता है वो एमिटेड कितना होगा, वो हो जाएगा हमारा टोटल माइनस दिस, तो टोटल एन नॉट था तो N naught into one minus e to power minus lambda t, ये एमिटेड होता है। तो इस केस में वो एन है, एमिटेड एन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, n is equal to N naught into e to the power minus lambda t, और इन्होंने टाइम दे रखा है कितने सेकंड में, तीन सेकंड में एन एमिट हुए, तो माइनस थ्री लैम्डा, तो ये हमारा इतना एमिट हुआ है। अब उसने क्या बोला कि नेक्स्ट थ्री सेकंड में कितना हुआ है, 0.75 एन बीटा पार्टिकल्स एमिट हुए हैं, 0.75। तो नेक्स्ट थ्री सेकंड में मतलब टोटल छह सेकंड में कितने हो गए होंगे, 1.75 एन, है ना, 1.75 एन एमिट हुए होंगे। तो हम लोग यहाँ पे उसको 1.75 एन लिख देते हैं, 1.75 n is equal to N naught one minus e to the power minus sixty, total six second में इतने हो गए होंगे, ठीक है। तो अब ये जो दो इक्वेशन है मेरे पास, ये इक्वेशन फर्स्ट है, ये इक्वेशन सेकंड है, इन दोनों इक्वेशंस को हम लोग डिवाइड कर देते हैं। तो इन दोनों इक्वेशंस को अगर हम लोग डिवाइड कर देते हैं तो क्या आ जाएगा हमारे पास, 1.75 is equal to one minus e to the power minus sixty upon one minus e to the power sixteen ही है, ये सिक्स लैम्डा होगा, सिक्स लैम्डा minus three lambda. अब हम लोग क्या बोल सकते हैं कि e to the power minus three lambda जो है उसको हम लोग अगर x ले लेंगे तो हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी जो कि किसके बराबर आ जाएगा, वन माइनस वन पॉइंट फाइव, ये माइनस सिक्स लैम्डा था यहाँ पे, है ना, तो ये आ जाएगा हमारे पास one minus x square upon one minus x. तो ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ रही है हमारे पास, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन कुछ ऐसी बनेगी, four x square minus seven x plus three is equal to zero. तो जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो x का वैल्यू आ जाएगा या तो थ्री बाई फोर या फिर x का वैल्यू होगा वन। तो x इक्वल टू वन तो पॉसिबल होगा नहीं, क्योंकि x इक्वल टू वन ले लोगे तो लैम्डा कितना होना पड़ेगा जीरो, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो x इक्वल टू कितना होगा, थ्री बाई फोर होगा। X equal to three by four होगा तो इसका मतलब e to the power ये वाली वैल्यू पॉसिबल नहीं है, है ना, ये वाला वैल्यू पॉसिबल नहीं है। तो हमारा minus x equal to e to the power minus three lambda will be equal to three by four. तो यहाँ से अब हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ से अगर हम लोग देख रहे हैं तो अगर मैं एल एन ले लूँगा तो हमारे पास फाइनली लैम्डा का वैल्यू जो आएगा वो one by three L N three by four आ जाएगा। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोनों साइड एल एन ले लेते हैं तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा minus three lambda is equal to L N three by four. तो जब हम लोग इसको और थोड़ा सा अच्छे से सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास फाइनली जो आंसर आ रहा होगा वो आंसर हो जाएगा कुछ ये lambda is equal to one by three L N four by three. तो यही हमारा इसका डीके कांस्टेंट होगा जो कि हमारा आंसर होगा फाइनली। ठीक है, तो अब डीके कांस्टेंट आ गया है, लैम्डा आ गया है, तो अब हम लोग को यहाँ पे क्या निकालना होगा कि डीके कांस्टेंट आ गया है तो अब मीन लाइफ निकाल सकते हैं हम लोग। तो मीन लाइफ जो होगी वो मीन लाइफ किसके बराबर हो जाएगी, मीन लाइफ हो जाएगी हमारी वन अपॉन लैम्डा। तो वन अपॉन लैम्डा जो होगा वो मीन लाइफ हो जाएगा, जो कि कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा three upon L N of four by three. ये हो जाएगी हमारी मीन लाइफ। अब इसके बाद अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो इसमें है कि nuclei of radioactive element A are being produced at a constant rate alpha, the element has a decay constant. यहाँ पे ये जो डीके कांस्टेंट है ये है हमारा lambda. At t equal to zero there are no nuclei of element, t equal to zero पे कुछ नहीं था, है ना। तो हम लोग को ये बताना है calculate the number of number n of nuclei at time t, किसी टाइम टी पे हमारे न्यूक्लियाई कितने होंगे। तो हमारे ये पार्ट जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हम लोग को क्या दिया हुआ है कि ये जो न्यूक्लियाई बन रहे हैं वो कितने रेट से प्रोड्यूस हो रहे हैं, अल्फा रेट से प्रोड्यूस हो रहे हैं, और डीके भी हो रहे हैं कितने, जिसका डीके कांस्टेंट कितना है लैम्डा, तो माइनस लैम्डा एन। ठीक है, तो अब हम लोग इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं D N by D T, तो ये alpha minus lambda n is equal to D T, है ना। तो यहाँ पे क्या था, बेसिकली हो क्या रहा था कि अल्फा रेट से कांस्टेंट रेट से वो अल्फा रेट से प्रोड्यूस हो रहे थे और वो डीके कांस्टेंट लैम्डा से वो डीके भी हो रहे थे। तो कितना बन रहा है D N by D T, मतलब कितने नंबर ऑफ न्यूक्लियाई बन रहे हैं, तो वो क्या हो जाएगा अल्फा माइनस लैम्डा एन। तो जब हम लोग इसको इंटीग्रेट कर देते हैं तो यहाँ से हम लोग इंटीग्रेट कर देंगे तो टी इक्वल टू जीरो पे हमारे जो टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियाई थे, है ना, वो कितने थे, total number of nuclei T equal to zero पे अगर हम लोग बात करें, दिया हुआ है कि वो कितने हैं, देयर आर ये, हाँ, at T equal to zero there are no nuclei नहीं है, there are N naught nuclei of element. तो ये एन नॉट और टी इक्वल टू टी पे हम लोग मान लेते हैं कि कुछ एन न्यूक्लियाई होंगे। तो यहाँ से जब हम लोग इसको सॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ से हमारे पास क्या आ रहा है, ये तो आ रहा है हमारे पास minus one upon lambda L N of alpha minus lambda N, इसका लिमिट जब हम लोग पुट करेंगे तो वो हो जाएगा एन नॉट से N is equal to T. तो यहाँ से जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो फाइनली जो हमारे पास एन का वैल्यू आएगा वो कुछ इसको सॉल्व करने पे ये आ जाएगा alpha into one minus e to the power minus lambda T plus lambda N naught e to the power minus lambda T by lambda. यहाँ पे कुछ नहीं करना है, हमको अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट कर देनी है। एन की जगह एन पुट कर देंगे, एन नॉट की जगह एन नॉट पुट कर देंगे, तो हम लोग फाइनली यहीं पे पहुंच जाएंगे। अब इसी के बी पार्ट में ये बोल रहे हैं कि if alpha is equal to two N naught lambda, calculate number of nuclei of A after one half life of A and also limiting value of N at T equal to infinity. तो कुछ नहीं करना है अब इस क्वेश्चन में, हम लोग को अल्फा का वैल्यू दिया हुआ है और यहाँ पे हम लोग को ये भी बोल दिया है कि मतलब वन हाफ लाइफ के बाद बताना है। तो वन हाफ लाइफ के मतलब क्या होता है कि टी जो हो जाएगा, टी का वैल्यू दिया हुआ है हमको, टी जो हो जाएगा वो तो हम लोग को पता है L N two by lambda है, और अल्फा का वैल्यू दिया हुआ है हम लोग को टू एन नॉट लैम्डा. तो यहाँ पे हम लोग पुट कर देंगे इसको। जब हम लोग पुट कर देते हैं तो एन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, two N naught lambda into one minus e to the power minus lambda L N two by lambda plus lambda N naught e to the power minus lambda L N two by lambda, है ना, अपॉन यहाँ पे क्या दिया हुआ था फाइनली कितना था डिवाइड में लैम्डा, तो लैम्डा से हम लोगों ने इसको डिवाइड कर दिया। तो यहाँ से जब हम लोग देख रहे हैं तो हमारे पास जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो ये लैम्डा से लैम्डा तो कैंसिल हो जाएगा, एक एन नॉट बच जाएगा और L N two by lambda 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 cancel हो जाएगा, वन बाई टू, तो ये वन बाई टू ये वन बाई टू आ जाएगा, one by two two second one cancel ये कैंसिल हो जाएगा तो ये वन आएगा और यहाँ पे वन बाई टू आएगा। तो एन का वैल्यू जो आ रहा है वो कितना आ जाएगा हमारे पास three by two N naught. तो एक हाफ लाइफ के बाद अगर हम लोग देख रहे हैं तो एन का वैल्यू जो हो जाएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, three by two N naught के बराबर हो जाएगा। और अगर इनफाइनाइट टाइम ले लेंगे हम लोग, इनफाइनाइट टाइम ले लेंगे तो ये टी की वैल्यू इन्फिनिटी, ये टी की वैल्यू इन्फिनिटी, तो ये वाली क्वांटिटी जीरो हो जाएगी, ये वाली क्वांटिटी भी जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पे अल्फा जो होगा वो क्या हो जाएगा, टू एन नॉट, है ना, दिया हुआ है टू एन नॉट लैम्डा दिया हुआ है। तो जो हमारे पास at T equal to infinity की अगर हम लोग बात करेंगे तो एन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, two N naught upon lambda upon lambda, जो कि किसके बराबर आ जाएगा, टू एन नॉट के बराबर आ जाएगा, है ना। तो देखो एक हाफ लाइफ में ही वो three by two N naught हो गया, और अगला हाफ एन नॉट लाने के लिए उसने कितना टाइम ले लिया है, इनफाइनाइट टाइम ले लिया। तो बस इतना ही करते हैं, थैंक यू.